दिलों के हकदार वो नहीं है, दिलों के हकदार वो नहीं है जिनके ख्वाब बड़े हैं, बल्कि वे हैं जो जिद पे अड़े हैं। अगर आपने दसवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। SSC mts के जरिए दे रहा है आपको सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका। SSC mts की बेहतर तैयारी कराने के लिए हम लेकर आए हैं श्योर सिलेक्शन बैच, जो आपके सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करेगा। इस बैच में आपको अनुभवी शिक्षकों के माध्यम से क्लासेस कराई जाएंगी और किसी भी सब्जेक्ट में आपको कोई भी डाउट है तो उस टीचर के माध्यम से ही उस डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो देरी किस बात की, आज ही डाउनलोड करें SSC maker का ऐप और ज्वाइन करें श्योर सिलेक्शन बैच।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट, एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएं तैयारी आप लोगों की कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है, फटाफट एक बार कमेंट करिए। चलिए, आज क्लास आपकी थोड़ी सी देरी हो गई, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। कल से आप लोगों की क्लास एकदम आठ बजे चलेगी। हाँ चलिए, सारे स्टूडेंट जल्दी से जुड़ जाए, सभी स्टूडेंट जल्दी से जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे। और आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि सर Reasoning और Maths को चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ा दीजिए, क्वेश्चन तो बहुत करा दिए। अच्छा, तो एग्जाम आप लोगों को आने वाले महीने में है SSC mts का, उसके बाद से आपका पड़ेगा cgl का। तो इन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराने वाले हैं जो लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित क्वेश्चन है। तो सारे क्वेश्चन आपके आज के क्लास में प्रीवियस ईयर के होने वाले हैं। और आज जो आपका चैप्टर हम पढ़ाने वाले हैं आप लोगों को वो है Analogy यानी समानता। Analogy काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आप देखेंगे Analogy से बराबर क्वेश्चन आते हैं और एक दो तीन क्वेश्चन ऐसे बराबर देखने को मिलते हैं। तो आज Analogy का जो सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन है उसका आपको तरीका भी आपको बता देंगे कि Analogy के प्रश्नों को आपको कैसे सॉल्व करना है, क्या-क्या उसमें लॉजिक लग सकता है और नए पैटर्न पे जो क्वेश्चन आ रहे हैं, लेटेस्ट पैटर्न पे जो क्वेश्चन आ रहा है, वो किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो सब कुछ डिटेल में आज चर्चा करने वाले हैं, तो सारे स्टूडेंट अच्छे से जुड़ जाए और डेली आप लोग आठ बजे क्लास को ज्वाइन करिए। अब आप लोगों के लिए हम Maths और Reasoning Chapter Wise पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग आप सभी को गुड इवनिंग। तैयारी अच्छी चल रही है, जबरदस्त तरीके से चल रही है, बहुत अच्छे। देखिए, मन लगा कि आप लोग तैयारी करिए और अच्छे से पढ़ाई करिए, क्योंकि अब समय बहुत ही कम बचा है और ये 2023 आप लोगों के लिए शानदार समय है, ठीक है। तो 2023 में जिनका सिलेक्शन हो जाएगा अच्छी बात है, नहीं तो आने वाले टाइम में वो पछताएंगे, क्योंकि 2023 में आपके सामने बहुत सारी वैकेंसी है और आपको सिलेक्शन लेना है तो इसके लिए पढ़ना है। चलिए, तो आज की क्लास को देर न करते हुए स्टार्ट करने चल रहे हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं और आप लोगों के लिए डिमांड थी कि सर लिखवा भी दीजिए कब कौन से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये भी आपके लिए टाइप है। ये SSC mts 2022 का क्वेश्चन है। बोलेंगे तो डेट और शिफ्ट भी लिखवा देंगे कि किस डेट में और किस शिफ्ट में आया हुआ है, ये भी करा देंगे। वैसे इतना से काफी है, काम चल जाएगा, तो अच्छी बात है, नहीं है तो आगे भी और करा देंगे, ठीक है। चलिए, सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दीजिए, फटाफट आंसर दीजिए। क्वेश्चन की आज जो है ना संख्या 25 क्वेश्चन लेके आए हैं, एक दो क्वेश्चन नहीं है, 25 है, 25 के 25 क्वेश्चन पूरे आपको सॉल्व करने हैं। चलिए आंसर दीजिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट बताइए, तो सारे बच्चे बताए। देखिए क्वेश्चन का पैटर्न तो आप लोग समझ ही रहे हैं। क्वेश्चन बोल रहा है उस विकल्प का चयन करें जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है और छठी संख्या पांचवी संख्या से संबंधित है। सिंपल भाषा में आप इसको क्वेश्चन मार्क भी देख के आप अनुमान लगा सकते हैं प्रश्न में बोल क्या रहा है। देखा जाए तो संतानवे का दो से संबंध है, तिरसठ का किससे संबंध होगा ये पूछ रहा है, जिस प्रकार से चौहत्तर का तीन से है। आसान है, कुछ भी नहीं करना है। क्या करेंगे देखिए, संतानवे को क्या करें दो हो जाए, चौहत्तर को क्या करें तीन हो जाए, उसी प्रकार से इसको करेंगे। आंसर आ रहा है, आसान क्वेश्चन है, सबका आंसर आ रहा है, वेरी गुड, क्या बात है। कुछ नहीं करना है, संतानवे को दो किया है, यानी आप इसके बनावट के आधार पे अगर सोचे, बनावट के आधार पे सोचे, ये संतानवे को क्या लिखा है, दो लिखा हुआ है, और क्या लिखा हुआ है, पूछ रहा है कि तिरसठ का संबंध किससे होगा, जिस प्रकार से चौहत्तर को क्या लिखा हुआ है तीन। तो अगर देखा जाए संतानवे नौ सात से मिलकर बना है, नौ में से अगर सात घटा दे तो दो, यही दो दिया हुआ है। देखिए ये चौहत्तर सात और चार से मिलकर बना हुआ है, तो अगर हम सात में से क्या करें सेवन माइनस फोर कर दे, सात में से चार घटा दे तीन, तीन दिया हुआ है। इसी प्रकार से तिरसठ छह और तीन से मिलकर बना है, तो इसमें आप क्या करेंगे छह माइनस तीन बराबर क्या होगा तीन, आंसर होगा तीन, ऑप्शन नंबर होगा सी। वेरी गुड, सबका आंसर आ रहा है तीन। हाँ, तो ये mts का क्वेश्चन है। अभी हम आप लोगों को cgl के क्वेश्चन दिखाएंगे, chsl के दिखाएंगे, सीपीओ के क्वेश्चन दिखाएंगे, आप लोग आराम से कर सकते हैं।
बहुत ज्यादा टफ इसमें क्वेश्चन नहीं आते हैं Analogy में, कुछ कुछ क्वेश्चन है जिसमें आपको टाइम लग सकता है, तो लेकिन फिर भी उसको भी हम सॉल्व करने के लिए आप लोगों को तरीका बताएंगे कि आप कैसे सोचेंगे कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। दूसरा क्वेश्चन ये भी SSC mts 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है, ध्यान से एक बार देखिए तो सारे बच्चे, क्वेश्चन वही बोल रहा है। यहां पे देखिए क्वेश्चन ये बोल रहा है, देखिए उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका पांचवी संख्या से वही संबंध है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या के साथ संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है, ठीक है। कहने का मतलब है सिंपल भाषा में 16 का संबंध 38 से है, 26 का संबंध अंठावन से है, तो 37 का संबंध किससे होगा? चलिए फटाफट आंसर दीजिए। क्या बोल रहा है, 16 का संबंध किससे है, 38 से है, जिस प्रकार से 26 का संबंध किससे है, अट्ठावन, अंठावन से है, उसी प्रकार से बताना है 37 का संबंध किससे होगा। लॉजिक बताएं आप लोग, इसमें लॉजिक क्या लग रहा है, जल्दी से कमेंट करें सारे बच्चे एक साथ। क्या होगा, क्या होगा? देखिए 16, 38, 26, अंठावन, 37 क्या होगा? वेरी गुड वेरी गुड, बहुत तेजी से आंसर आ रहा है, बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, क्या बात है, समझ में आ गया है। प्लस छह हो रहा है, क्या करके, दो गुना करके, वेरी गुड। क्या हो रहा है देखिए, 16 के पहाड़े में 38 नहीं आता है, लेकिन अगर हम अगर करें क्या, दो गुना, 16 दूना के 32 और 32 क्या करेंगे 38 हो जाए, 6 जोड़ेंगे तभी तो 38 होगा। इसी प्रकार से इधर देखिए 26 गुने दो, 26 गुना के बावन, बावन में कितना जोड़े अंठावन हो, 6 जोड़ेंगे, यानी हुआ क्या है पहले में दो गुना प्लस छह, फिर दूसरे वाले में क्या हुआ दो गुना प्लस छह, तो यही सेम पैटर्न इस पे लगेगा, यही सेम कॉन्सेप्ट, ठीक है, लॉजिक जो है वही लगेगा। यहां पे भी क्या करेंगे, दो गुना प्लस छह, तो सैंतीस गुना के चौहत्तर, चौहत्तर में छह जोड़ेंगे तो क्या होगा अस्सी। अस्सी किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में है। समझ में आ रहा है, सबका डी आ रहा है, सबका डी आ रहा है, वेरी गुड। जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी एकदम सही है, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। तो ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर पेपर के हैं। अभी कुछ क्वेश्चन आप लोगों को कराएंगे जिसमें लॉजिक भी आपको थोड़ा लगाना पड़ेगा। ये सब तो सिंपल है, आप लोग कर ले रहे हैं ना, सारे क्वेश्चन कर लेंगे जब आप प्रैक्टिस करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। चलिए समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है तो यस सर कमेंट करते रहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ये जो क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है ये भी क्वेश्चन जो है SSC mts 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरी संख्या पहली संख्या से और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। सिंपल भाषा में अगर बोले ऐसे आप सोच सकते हैं बहत्तर तेईस से, या आप कह सकते हैं तेईस का संबंध बहत्तर से है, अड़तीस का संबंध एक सौ सत्रह से है, तो छियालीस का संबंध किससे होगा बताइए क्या है। देखिएगा सारे बच्चे अच्छे से देखेंगे।
तेईस का संबंध किससे है? बहत्तर से है। और आगे बोल रहा है अड़तीस का संबंध किससे है? एक सौ सत्रह से है। उसी प्रकार से आपको बताना है 46 46 का संबंध किससे होगा? क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या आएगी ये बताए, लॉजिक भी बताए। हिंदी पढ़ने में सर टाइम वेस्ट ना कर। अच्छा हिंदी ना पढ़े, कभी कभी क्या होता है ना, देखिए कुछ बच्चे होते हैं ना, आ, यहाँ पे इस क्वेश्चन में तो खैर इन, इन प्रश्नों में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। कभी कभी लिखा रहता है ना, बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो यहाँ पे डिटेल दिया रहता है ना, निर्देश दिया रहता है, नहीं पढ़ते। अब उसमें कभी कभी वहाँ नहीं शब्द लिख देता है और ऐसे प्रश्न गलती हो जाती है। तो हिंदी को तो आप समझिए करिए, ऐसे प्रश्न में आज वाले क्वेश्चन में जो भी है उसमें ऐसा कुछ नहीं है, तो हिंदी नहीं पढ़ेंगे, कोई बात नहीं। लॉजिक बताएं आप लोग, तरीका भी बताएं, क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, लॉजिक जरूर बताएं क्या हो रहा है। वेरी गुड, कुछ बच्चे बता रहे हैं, बहुत अच्छे। और समझ में आ रहा है तो यस कमेंट भी कर दीजिए। सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक लाइक भी कर दीजिए और डेली क्लास को आप लोग ज्वाइन करिए। डेली क्लास आठ बजे से आप लोगों के लिए चल रही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब हम कराने वाले हैं चैप्टर बाय चैप्टर। एग्जाम तक लगभग लगभग आपके सारे चैप्टर कंप्लीट करा देंगे जो इंपॉर्टेंट है, जिससे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। देखिए क्या कर सकते हैं बताएं सारे बच्चे, एक बार देखिए, सारे अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। आ, देखिए हो क्या रहा है, तेईस का बहत्तर, क्या तेईस के पहाड़ा में बहत्तर आता है? एक बार दिमाग थोड़ा सा लगाइए। तेईस तिया उनहत्तर होता है। देखिए उसके करीब जाइए या उससे थोड़ा सा आगे भी जा सकते हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो तीन गुना हम कर दे तो तेईस तिया उनहत्तर, उनहत्तर प्लस तीन होगा बहत्तर, ठीक है। देखिए अड़तीस तिया क्या होगा, चार तिया बारह होता है, और देखिएगा तीन, तीन तिरी के नब्बे, आठ तिरी के चौबीस, यानी कि एक सौ चौदह, क्या हो जाएगा एक सौ, एक सौ कितना होगा चौदह, एक सौ चौदह प्लस तीन सत्रह, ये भी गुने तीन प्लस तीन है, ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे समझने का प्रयास करेंगे। ये भी क्या है, गुने तीन प्लस तीन, अड़तीस तिहाई एक सौ चौदह तीन सत्रह। आगे क्या करेंगे आप, गुने तीन प्लस तीन करेंगे तो छियालीस तिहाई क्या होगा, ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे समझने का प्रयास करेंगे। चार तिहाई बारह, यहाँ पे आप कर सकते हैं तीन छह अठारह का आठ, तीन चौक को बारह, बारह बारह और एक तेरह और प्लस तीन एक सौ इकतालीस कितना आ रहा है, वन फोर वन आ रहा है, एक सौ इकतालीस। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है, एक सौ अड़तीस प्लस तीन इकतालीस, ठीक है। यानी हुआ क्या है वन फोर्टी वन, क्या आएगा एक छियालीस तिहाई एक सौ अड़तीस प्लस तीन एक सौ इकतालीस, वन फोर वन आ रहा है। कितने बच्चों का आ रहा है वन फोर वन, सबका आ रहा है। लॉजिक क्या लगाए आपने ये बताए, लॉजिक 141 आ रहा है ना, हाँ, तो इसमें लॉजिक चला तीन गुना प्लस तीन चल रहा है, एकदम सही, बहुत अच्छे, समझ में आ गया है तो यस सर कमेंट करिए। समझ गए हैं सर, नेक्स्ट चले। अच्छा आज बहुत तेजी में है सारे बच्चे, जल्दी जल्दी नेक्स्ट चले।
<laughs> सबको समझ में आना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन सिंपल है, आसान है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट भी है। आंसर दीजिएगा। उस विकल्प का चयन करें जिसमें दो संख्या उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार संख्या युग में दी गई संख्याएं संबंधित है। सिंपल भाषा में इस प्रश्न को अगर हम बोले तो ये प्रश्न क्या बोल रहा है, 416 का संबंध जिस प्रकार से 614 से है उसी प्रकार से यहाँ पे कौन सा विकल्प आएगा। और ये क्वेश्चन पूछा गया है SSC mts 2022 में, ठीक है। चलिए बताएं, आंसर दे, इसका आंसर बताएं क्या हो रहा है। इसमें भी आपको लिखना है, बताएं लॉजिक क्या है। सर हिंदी भी पढ़िए, अच्छा ऊपर का हिंदी पढ़े, कुछ बच्चे बोल रहे नहीं पढ़िए, कोई बात नहीं, जैसा क्वेश्चन अलग अलग पैटर्न का आएगा तो पढ़ देंगे, सेम पैटर्न पे होगा तो एक का हिंदी पढ़ देंगे, बाकी तो आप समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए इसमें लॉजिक क्या लग रहा है, लॉजिक नहीं बता रहे हैं आप लोग, सिर्फ आंसर दे रहे हैं एबीसीडी। सिंपल है। ऐसे भी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, इस प्रश्न में कुछ भी नहीं है। क्या लिखा है, 416 का संबंध है 614 से, तो बोल रहा है कि उसी प्रकार से किसका संबंध किससे होगा। पहले तो ये देखिए 416 को 614 कैसे लिख दिया, तो कुछ बच्चे इसे जोड़ रहे होंगे, घटा रहे होंगे, नहीं, 416 है, 614 है। अगर बात करें इसको आप ऐसे कर लीजिए क्रॉस, क्रॉस कहने का मतलब है विपरीत, 416 है तो पीछे से 614, या आप इसको ऐसे भी करेंगे तो बात वही हो जाता है 614 किया है ना, तो ये 614 हो गया। 416 तो 614 पीछे से बोलिए, ठीक है। देखिए ये क्या है 300, ध्यान दीजिएगा 383 है, 383। जब आप इसको ऐसे क्रॉस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फिर से 383 होगा। ऐसा नहीं है ये 843 है तो ये नहीं होगा। फिर ये देखिएगा 286 है, 286, इसको क्रॉस करिए, उल्टा लिखिए तो ये होगा क्या 682, 682 आ रहा है, option number option number B आ रहा है, सबका आ रहा है। और किसी का देखिए 483 है तो 384 होगा, नहीं। ये 592 है तो 295 होगा, ये भी नहीं। आंसर क्या होगा, आंसर होगा option number option number B होगा। क्लियर है, सभी को समझ में आ गया? समझ में आ गया तो यस सर कमेंट करिए। देखिए जितने भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर है उन चैप्टर को हम कवर करा देंगे कुछ दिनों में, ठीक है। बस आप लोग डेली क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए। सर उल्टा कर रहे हैं, वेरी गुड। अच्छा नेक्स्ट देखिए question number five, question number five देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझना है, इसमें पढ़ देते हैं। उस विकल्प का चयन करें जो पांचवें अक्षरांकीय है, ठीक है, समूह से उसी तरह संबंधित है जैसे दूसरा अक्षरांकीय समूह पहले अक्षरांकीय समूह से संबंधित है और चौथा अक्षरांकीय समूह तीसरे अक्षरांकीय समूह से संबंधित है। जब आप इसको देखेंगे तो ही समझ जाएंगे हो क्या रहा है। ये बोल रहा है, देखिए ये क्या बोल रहा है, एक बार इसको कोशिश करिएगा, आप लोग सारे बच्चे समझने का कोशिश करिएगा। ये बोल रहा है पी फोर एन नाइन है, एम सिक्सटीन के ट्वेंटी फाइव है, जी फोर्टी नाइन आगे क्वेश्चन मार्क में इनमें से क्या होगा ये बताना है। तो यहां पे लिख देते हैं P four P four N nine है, फिर उसके बाद से है एम सिक्सटीन, एम सोलह और के पच्चीस से इसका संबंध है। ठीक इसी प्रकार से आपको बताना क्या है, जी फोर्टी नाइन, जी उनचास का संबंध किससे होगा? क्या जी फोर्टी नाइन, जी उनचास का संबंध किससे होगा? इसमें आप लोग देखिए तो क्या लॉजिक लग रहा है, एक बार देखिए सारे बच्चे अच्छे से देखिए, ध्यान से देखें, समझने का प्रयास करें। SSC mts 2022 का ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, क्या चल रहा है लॉजिक भी लिख दीजिए, समझा दे। देखिए जब अक्षर और अंक आ, मिल गया है ना तो आप एक एक को अलग अलग भी कर सकते हैं। अलग अलग कहने का मतलब क्या है, देखिए आप इसमें नंबरिंग भी कर सकते हैं। P 16 पे आता है और N क्या आता है, 14 पे आता है। 16 से 14 हुआ मतलब माइनस टू, ये दो चार सोलह पच्चीस उनचास है क्या, स्क्वायर है, देखिएगा ये दो का स्क्वायर है और ये क्या है, तीन का स्क्वायर है, जस्ट अगला संख्या का स्क्वायर कर दिया। अच्छा M तेरह पे आता है, K ग्यारह पे आता है, यानी क्या किया है, माइनस टू किया है। ये आपका चार का स्क्वायर है, ये आपका पांच का स्क्वायर है, पच्चीस, समझ रहे हैं, चार का बाद पांच का स्क्वायर, क्लियर है। इसी प्रकार से आप यहां पे क्या करेंगे, माइनस टू करेंगे, यानी कहने का मतलब है पहले आप इसे जी देखिए, जी कितने पे आता है, जी सात पे आता है, तो सात में क्या करेंगे, माइनस टू, तो सात में से माइनस टू करेंगे तो क्या होगा, पांच, पांच होगा, क्लियर है। अब देखिए ये आपका सात का स्क्वायर है, तो आगे यहां पे क्या होगा, सात, देखिए दो से तीन, चार से पांच, तो सात से आठ, आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर क्या होगा, आठ का स्क्वायर चौसठ, और पांच का मतलब क्या होता है, यहां पे पांच नहीं, यहां पे होगा आपका क्या, ई होगा, क्या होगा, ई सिक्सटी फोर, क्या होगा, ई सिक्सटी फोर, आंसर होगा ई चौसठ, क्या होगा, ई सिक्सटी फोर। किस ऑप्शन में है, नहीं है, है ई सिक्सटी फोर है, ऑप्शन नंबर डी में है, ऑप्शन नंबर डी में है, क्लियर है ना। हाँ पहले अक्षर अक्षर चल रहा है इसलिए E sixty four, five sixty four नहीं, ई सिक्सटी फोर होगा, ऑप्शन नंबर डी, क्लियर है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी होगा। बहुत अच्छे, हाँ जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी सही है। बताइए एक बार समझ में आया कि नहीं, जल्दी से एक बार कमेंट कर दीजिए, समझ में आ गया तो ऐसा कमेंट करिए, फिर चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। चलिए देखिए यहां पांच का मतलब ई, आठ का स्क्वायर चौसठ, ठीक है, ई सिक्सटी फोर होगा।
समझ में आ गया है? हाँ, सभी को समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है तो आज की क्लास को आप लोग लाइक जरूर कर दीजिए और जितने भी नए स्टूडेंट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए और मन लगा के तैयारी करिए। Yes sir, yes sir, yes sir, सारे बच्चे कर रहे हैं, यस सर। अच्छा, तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी SSC mts 2022 में पूछा गया है, ठीक है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। पीएम का संबंध अगर आरजे से है तो टीएफ का संबंध किससे होगा? क्या बोल रहा है प्रश्न में? प्रश्न में बोला है पीएम का संबंध, पीएम का संबंध किससे है? आरजे से है। तो उसी प्रकार से आपको बताना है कि टीएफ का संबंध किससे होगा इन चारों विकल्पों में से। बताएं, सारे बच्चे एक साथ कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए हम देखते हैं कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं। सबका आंसर जो है ना वो सही आना चाहिए, गलत आंसर नहीं आना चाहिए, ठीक है। फटाफट कमेंट करें, फटाफट कमेंट करें क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, हम देख रहे हैं। जल्दी से कमेंट करिए, सारे बच्चे बताएंगे एक साथ। देखिए अक्षर वाला रहता है ना, ज्यादा दिमाग नहीं लगाया जाता है, नंबरिंग कर लीजिए, नंबरिंग कर लेंगे क्लियर हो जाएगा और समझ में भी आपको आने लगेगा। चलिए फटाफट कमेंट करें एक साथ। नहीं आ रहा है समझ में तो बताएंगे। तीन बार लाइक कर दिए, ठीक है, चार बार मत करिएगा, एक तीन पाँच सात जितना मन करे उतना लाइक करिए, हाँ एक ही बार लाइक करिए, ठीक है, कोई नहीं। समझ में आया? लॉजिक देखिए, लॉजिक क्या लग रहा है, आ रहे आंसर। देखिए ना समझ में आए तो आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा समझने की जरूरत है। देखिए आप इसे क्या कर लीजिए, नंबरिंग कर लीजिए। नंबरिंग मतलब प्लेस वैल्यू। पी कितने नंबर पे आता है? सोलह पे आता है। एम कितने पे आता है? एम तेरह पे आता है। आर अठारह पे आता है। जे कितने पे आता है? देखिएगा जे दस पे आता है। अब देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आप सभी स्टूडेंट। सोलह दो अठारह, ठीक है, प्लस टू हुआ है, तेरह माइनस तीन दस, ठीक है। चलिए ये आपका रहा टी, टी कितने पे? ट्वेंटी पे, एफ कितने पे? सिक्स पे। तो अगर हम इसे करें बीस में, क्या करें, पहले वाले में क्या किया है, प्लस टू किया है, प्लस टू कर दे, प्लस टू कर दे तो बीस दो बाईस, ठीक है। दूसरे वाले में माइनस थ्री किया है, चलिए इसमें क्या कर दीजिए, माइनस थ्री कर दीजिए, तो ये हो जाएगा थ्री। बाईस का मतलब टी यू वी क्या होगा, वी होगा, और तीन का मतलब सी, वी सी क्या होगा, क्या चल रहा है, प्लस टू माइनस थ्री, क्या चला है, प्लस टू माइनस थ्री, तो अगले वाले में भी प्लस टू माइनस थ्री करेंगे, आंसर होगा वी सी। समझ में आ गया है, क्लियर है सभी को? समझ में आ गया है तो लाइक कर दीजिए। आप लोगों की लाइक की संख्या क्यों कम है, लाइक जरूर करिए, सारे बच्चे एक साथ लाइक कर दे, लाइक की संख्या आप लोगों की कम है, हाँ लाइक जरूर कर दीजिए, काफी अच्छा लगता है आप लोग जब लाइक कर देते हैं तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चले, आगे चले अगले क्वेश्चन की तरफ।
अच्छा question number seven, question number seven SSC MTS 2022 का। अभी CGL का भी क्वेश्चन आएगा, सीपीओ का भी क्वेश्चन आएगा, टेंशन नहीं लेना है, धीरे धीरे आप लोगों का सिखा रहे हैं, लेवल बढ़ा रहे हैं। चलिए क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। सिंपल क्वेश्चन है, बारह का संबंध किससे है? बारह का संबंध है बीस से, आठ का संबंध है बारह से, चौंतीस का संबंध किससे होगा? क्या लिखा है प्रश्न को देखिएगा। बारह का संबंध किससे है? बीस से है, ठीक है। आगे बोल रहा है आठ का संबंध किससे है? आठ का संबंध है बारह से, ठीक है। चलिए उसके बाद से बोल रहा है क्या, चौंतीस का संबंध किससे होगा? टेस्ट के तौर पे प्रश्न को रख रहे हैं, आंसर दे तो देखिए कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं, सबका आंसर सही आना चाहिए, गलत नहीं, ठीक है। लिखे हैं, सामने दिख रहा है ना, यहाँ पे बारह बीस आठ बारह चौंतीस का संबंध किससे होगा बताइए। बारह का किससे है? बीस से है। क्या हो रहा है इसमें? लॉजिक बताएंगे, सारे बच्चे लॉजिक बताएंगे। कुछ बच्चे बहुत अच्छे हैं जो डेली क्लास करते हैं, वो पता है कि क्या लॉजिक लग रहा है, कैसे प्रश्न हो रहे हैं। सर ऐप में डार्क मोड क्यों नहीं करवा रहे हैं? अच्छा लिख लेते हैं हम, आज दो तीन काम है आप लोगों का लिए, ऐप मोबाइल उस पर लैपटॉप पे चले और डार्क मोड चाहिए, ठीक है। नोट हम कर लेते हैं, कोई बात नहीं, देखते हैं पेन है यहाँ पे, कोई नहीं, नोट कर देते हैं हम क्या क्या काम है, बाद में हम भी भूल जाते हैं ना। एक तो आप लोगों को चाहिए डार्क मोड और चाहिए लैपटॉप पे आपके लिए ऐप ओपन हो। चलिए ठीक है, साइड हो जाओ। क्वेश्चन तो दिख रहा है, लॉजिक क्लियर है। देखिए कुछ नहीं करना है, अगर देखे थोड़ा सा आप लोग दिमाग लगाइए, क्या दिमाग लगा सकते हैं। देखा जाए तो यहां पे 12 प्लस 8 20 हुआ है, यहां पे लेकिन चार ही बढ़ रहा है, यहां पे आठ बढ़ा, यहां पे चार बढ़ा, कुछ समझ में आ रहा है? नहीं, ऐसा हो सकता है नहीं। तो अब आप क्या सोचेंगे, आप इसका ऐसा कुछ करिए, अगर 12 से 20 हुआ है तो अगर दो गुना कर दे, 12 दूना के 24 और माइनस चार कर दे तो 20 होगा। इसी प्रकार से यहां पे देखिएगा, दो गुना कर दे, आठ दूना के 16 और माइनस चार कर दे तो हो जाएगा 12। अच्छा चौंतीस का क्या करेंगे, दो गुना करेंगे माइनस चार करेंगे, चौंतीस दूना का अड़सठ माइनस चार चौसठ, सिक्सटी फोर, क्या होगा sixty four, option number B. दो गुना माइनस फोर, वेरी गुड। जितने बच्चे बोल रहे हैं ना सर दो गुना किया है माइनस फोर किया है, सही है, समझ में आ गया है, लॉजिक क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले, अगले क्वेश्चन के तरफ।
सर हमको यूपीएसआई के लिए पढ़ना है। देखिए अभी आप तैयारी करिए, आपके जो ये क्वेश्चन करा रहे हैं ना, ये सब आपके आगामी एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। और यूपीएसआई के लिए कोर्स चाहिए तो उसके लिए आपके लिए कोर्स वगैरह के लिए भी क्लासेस चलेंगी ऐप पे, अभी नहीं कुछ दिनों के बाद, ठीक है। चलिए जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोग बता दीजिएगा, उसके लिए क्लासेस चला देंगे, ठीक है, कोई नहीं। नेक्स्ट देखें question number eight. Question number eight का आंसर आप सभी स्टूडेंट देंगे। क्वेश्चन नंबर एट देखिए सेम पैटर्न पे है। विकल्प का चयन करें जो चौथी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार पहली संख्या, क्या जिस प्रकार से पहली संख्या दूसरी संख्या से संबंधित और पांचवी संख्या छठी संख्या से संबंधित है। अच्छा देखिए उस विकल्प का क्वेश्चन मार्क भी क्या आएगा, ग्यारह का संबंध एक हजार से है तो किसका संबंध सत्रह सौ अट्ठाईस से होगा, जिस प्रकार से नौ का संबंध पांच सौ बारह से है। और ये क्वेश्चन पूछा गया है SSC mts 2022 में। फटाक से आंसर दीजिए तो 10 सेकंड के अंदर। देखिए कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं, एकदम आसान है, कुछ करना ही नहीं है। कुछ स्टूडेंट तो एकदम रॉकेट की तरह आंसर दे रहे हैं, <laughs> कुछ लोग तो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि हो क्या रहा है। बताइए फटाफट आंसर देते रहिए, सारे बच्चे आंसर देते रहिए, बस थोड़ा सा समझना है। समझना क्या है ना, देखिए ग्यारह का संबंध क्या दिया हुआ है, ग्यारह का संबंध एक हजार से है, ठीक है। चलिए अब देखिए सोचना आपको कैसे है, सॉल्व कैसे करना है ये हम आपको बता रहे हैं। किसका संबंध सत्रह सौ अट्ठाईस से होगा, जिस प्रकार से नौ का संबंध क्या है पांच सौ बारह से है। देखिए थोड़ा सा आप समझेंगे, पांच सौ बारह क्यूब है किसी संख्या का, एक हजार भी क्यूब है, ये क्यूब है। अगर थोड़ा सा देखा जाए, अगर आप थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। ये जो सामने संख्या दिख रही है ना, ये 10 का क्यूब है, यानी 11 को क्या किया है, 11 माइनस एक बराबर 10, और फिर 10 का क्यूब कर दिया है, यानी एक कम करके क्यूब किया है। इसी प्रकार से यह 8 का क्यूब है, ये क्या है, आठ का क्यूब। क्यूब का मतलब, आठ का क्यूब का मतलब क्या होता है, पावर थ्री, आठ गुने आठ गुने आठ, आठ ही ढाई चौसठ, आठ ही ढाई चौसठ और पांच सौ बारह, ये होता है क्यूब, ठीक है। देखिए तो यहां पे हुआ क्या है, नौ माइनस एक क्या हुआ है, आठ, फिर आठ का क्यूब किया है, ठीक है। इसी प्रकार से ये सत्रह सौ अट्ठाईस क्या है, सत्रह सौ अट्ठाईस है क्या, ये बारह का क्यूब है। किसका क्यूब है, ट्वेल्व का। किसका क्यूब है, ट्वेल्व का क्यूब है, बारह का क्यूब है, तो बारह से एक कम, क्योंकि ये आठ का क्यूब है, आठ से सॉरी आठ से एक ज्यादा नौ, ठीक है, दस का दस से एक ज्यादा। इसी प्रकार से ये बारह, बारह से एक ज्यादा, यहां पे होगा तेरह। अगर तेरह रहता तो क्या करते, तेरह माइनस एक बारह, फिर बारह का क्यूब, यही तो चल रहा है, तो तेरह होगा, बारह नहीं तेरह आंसर होगा। क्या होगा, थर्टीन आंसर होगा, थर्टीन है, ट्वेल्व तो ऑप्शन में भी नहीं है। ऑप्शन में अगर बारह रहता तो बहुत से बच्चे बारह को ही आंसर बना लेते, बारह नहीं दिया है, तेरह है, तेरह, समझ रहे हैं, तेरह में से एक कम करेंगे बारह, बारह का क्यूब। क्लियर है, समझ में आ गया है?
आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। देखिए समझ में आ रहा है? हाँ, तो सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक कर दीजिए, जितने भी नए स्टूडेंट हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। इस क्लास की PDF आपको हम दिला देंगे ऐप पे, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट ऐप पे को डाउनलोड कर लीजिए और ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा, question number nine, question number nine देखिए। चलिए ऐप से सारे बच्चे जुड़ जाएंगे। क्वेश्चन ये तो काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है और SSC mts 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है। अच्छा, सिंपल भाषा में अगर बोले तो दो का संबंध छह से है, चार का संबंध किससे, साठ से है, तो सात का संबंध किससे होगा? आसान है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ये mts में तो बहुत आसान क्वेश्चन पूछा गया, mts में तो कुछ दम ही नहीं है। cgl में थोड़ा बहुत क्वेश्चन में आपको सोचना पड़ेगा, इन सब में तो कुछ सोचना ही नहीं है। दो का संबंध छह से है, चार का संबंध साठ से है, सात का संबंध किससे होगा? अभी आ रहे cgl के भी क्वेश्चन करा रहे हैं। चलिए आंसर दीजिए, क्या लॉजिक लग रहा है, एक बार आप लोग लॉजिक भी बता देंगे। क्या करेंगे आप लोग, लॉजिक भी बता दीजिए, लॉजिक क्या लग रहा है, ठीक है। हाँ लॉजिक भी आप लोग बताइए फटाफट। तरीका क्या लगा रहे हैं सॉल्व करने का, बताएं तरीका क्या लगा रहे हैं, कैसे सॉल्व करना है। 200, 300 कुछ भी आंसर आ जा रहा है। 236 का आंसर आ रहा है, 236 कहाँ आएगा आंसर, किस कौन सा तरीका लगा रहे हैं आप लोग 236 वाले, मार खाएंगे, ऑप्शन में भी नहीं है। समझा दे। देखिए ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। अगर देखा जाए तो चार साठ है, दो छह है। देखिएगा अगर थोड़ा सा दिमाग लगाए तो चार का क्यूब चौसठ होता है, माइनस चार साठ होगा, दो का क्यूब आठ माइनस दो, यानी करना क्या है, दो का क्या करिए आप, दो का क्यूब करिए, दो का क्यूब आठ और यही संख्या फिर घटा दीजिए तो क्या हो जाएगा छह। समझ में आया? ये देखिए चार का क्यूब करेंगे और माइनस चार, चार का क्यूब चौसठ, चार चौको सोलह चौक चौसठ, चौसठ में से चार जा तो क्या होगा साठ, और ये साठ दिया हुआ है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पे सात का क्यूब करेंगे और माइनस क्या करेंगे, यही संख्या घटाएंगे, सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस में से सात जा तीन सौ छत्तीस, आंसर हो जाएगा। क्या होगा क्वेश्चन मार्क पे तीन सौ छत्तीस, ऑप्शन नंबर डी। क्या हो रहा है, क्यूब माइनस वही संख्या, सेवन का cube minus seven, very good. बहुत बच्चे लिख भी रहे हैं कि ऐसे हो रहा है, एकदम सही, समझ में आ गया है आप सभी को। एक बार बताए तो कमेंट करें, समझ में आ गया है तो यस कमेंट करिए।
सर mts की क्लास है क्या? नहीं, देखिए आपकी ये class SSC CGL, CHSL, MTS, CPOSI और भी आपके जो अदर एग्जाम है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। जरूरी नहीं कि Analogy का क्वेश्चन है तो cgl में अलग आएगा, chsl में अलग आएगा, mts में अलग आएगा, कॉन्सेप्ट बदल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, लॉजिक बदल जाएगा। या यूपी पुलिस का आप एग्जाम देंगे या रेलवे का एग्जाम देंगे तो कॉन्सेप्ट या ऐसा कुछ बदले ना, सेम टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए तो सारे बच्चे एक बार हम आप लोगों को बता दें, जितने भी स्टूडेंट हैं ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लास चल रही है, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। SSC mts के लिए तो क्लास चली हुई है, बहुत से बच्चे का कोर्स पूरा हो गया होगा, रिवीजन कर रहे होंगे, प्रैक्टिस कर रहे होंगे। जिनका नहीं पूरा हुआ है तो फटाफट पढ़ के कंप्लीट कर लीजिएगा सारे के सारे बच्चे। कुछ बच्चे ऐसे ही हैं कि कुछ क्लास किए होंगे फिर और आधा छोड़े होंगे, आधा अधूरा नहीं छोड़ना है। अगर वहां से कोर्स लिए हैं तो कंप्लीट करके ही एग्जाम देने जाइएगा, ठीक है। हाँ, और जो बच्चे SSC cgl exam की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बार हम आप लोगों को बता दें, जितने भी स्टूडेंट हैं जो तैयारी कर रहे हैं SSC cgl 2023 exam के लिए, तो SSC cgl 2023 exam के लिए SSC maker ऐप पे चल रहा है संकल्प बैच। संकल्प बैच आपको 100% सिलेक्शन के दिलाने के लिए ये चल रहा है। इस बैच में आपकी सभी की सभी क्लासेज एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, चैप्टर बाय चैप्टर चल रही हैं। आप किसी भी सब्जेक्ट में कितना वो वीक है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। संकल्प बैच से जुड़िए, पढ़िए और अपने सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करिए। हम आप लोगों को बता दें, संकल्प बैच में, हाँ, संकल्प बैच में आपके लिए ssc maker के सारे जो बेहतरीन टीचर है सब लोग आप लोगों को पढ़ा रहे होंगे एकदम बेसिक से, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्लास को कंटिन्यू करिए। और नोटिफिकेशन आ गया है, पहले तो आप लोग फॉर्म भर लीजिए और क्लासेस से जुड़ के पढ़िए, क्योंकि समय बहुत ही कम बचा है। जो cgl वाले स्टूडेंट है, देखा जाए तो आपके पास कितने दिन का समय है, तीन महीने का समय है। अगर तीन महीने अच्छे से पढ़ देंगे, प्री क्वालिफाई कर देंगे, फिर टीयर टू के लिए आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो पढ़ना है तो आराम से आप लोग सारे बच्चे पहले फॉर्म भर के उसके बाद से तैयारी में लग जाइए, तैयारी में लग जाइए। फॉर्म भरना तो आधा एक घंटा का काम है, ठीक है। और बता दें बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र पाँच सौ रुपए। और जो स्टूडेंट ssc maker के पुराने स्टूडेंट है, ऐप पे कोई भी कोर्स ले रखे हैं, आप कूपन कोड लगाएंगे cgl forty, क्या लगाएंगे cgl forty, तो चालीस परसेंट ऑफ हो जाएगा और ये आपके लिए कोर्स हो जाएगा मात्र तीन सौ रुपए में। कितने में? मात्र तीन सौ। ऑफर आज रात बारह बजे तक है, ठीक है। तो सभी बच्चे जरूर जुड़ जाएंगे जो अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं, ठीक है। चलिए, हाँ, हो सकता है कोर्स लेने में आपको अभी समस्या आ रही होगी, बहुत से बच्चे आज के डेट में ट्राई करते हैं तो एक टाइम पे बहुत से एडमिशन लेते हैं तो उस टाइम पे सर्वर का भी एरर होता है, तो बारह बजे तक ओपन रहेगा, आप लोग सारे बच्चे जुड़ जाइएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यह भी क्वेश्चन आपके सामने जो दिख रहा है SSC mts 2022 का है। क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। सिंपल भाषा में अगर बोले तो आरएल का संबंध वीजे से है, या बोल सकते हैं बीजे का संबंध आरएल से है, तो किसका संबंध एएन से होगा इन ऑप्शन में से, ठीक है। तो देखिए, तो बताएं, आर एल का संबंध वीजे से है, किसका? आर एल का संबंध, तो ए एन का संबंध किससे होगा? क्या बोल रहा है? आर एल का संबंध वीजे से है बोल रहा है, तो ए एन का संबंध, ए एन का संबंध किससे होगा बताइए। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, कमेंट करिए, कमेंट करके बताए। आ रहे आंसर, वेरी गुड, बहुत अच्छे। कुछ लोग इधर उधर का भी आंसर दे रहे हैं, इधर उधर नहीं करना है, आसान है। देखिए इस प्रश्न में हम आपको क्या बताए हैं, नंबरिंग कर लीजिए ना समझ में आए तो। आर का मतलब 18, एल का मतलब 12, वी का मतलब कितना होगा टी यू वी बाईस, ठीक है। जे का मतलब क्या होगा 10, ठीक है। देखिए 18 से 22 हुआ, 18 प्लस 4 22, 12 से 10 हुआ minus two, plus four minus two, ठीक है। चलिए ए का मतलब क्या होगा एक, एन का मतलब 14, plus four minus two, plus four करेंगे तो फाइव होगा, माइनस टू करेंगे, देखिएगा प्लस फोर किए फिर उसके बाद से क्या करेंगे माइनस टू, माइनस टू मतलब ट्वेल्व, फाइव ट्वेल्व, फाइव का मतलब ई और एल बारह का मतलब एल, ई एल, अच्छा हाँ है option number B E L, सबका आंसर आ रहा है ई एल, एकदम सही है, सबका है ई एल, वेरी गुड, समझ में आ गया है। नेक्स्ट चले अगले क्वेश्चन की तरफ। समझ में आ गया है तो फटाफट आज की क्लास को आप लोग लाइक जरूर कर दीजिए अगर लाइक नहीं किए तो। नेक्स्ट देखिएगा, अभी भागना नहीं है, क्वेश्चन की संख्या आज 25 है, ठीक है, 25 क्वेश्चन है, सारे सिलेक्टेड और लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित है। ये सब आपके सामने सिंपल क्वेश्चन देख रहे हैं लेकिन सारे इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 11 एसएससी सीपीओएसआई 2022 का क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरे पद से ठीक वही संबंध है जो संबंध दूसरे पद का पहले पद से और वही संबंध छठे पद का पांचवें पद से है। सिंपल भाषा में बोले तो बात वही है, दो का संबंध आठ से है तो दस का संबंध किससे होगा, जिस प्रकार से पांच का संबंध पचास से है। क्या बोल रहा है प्रश्न देखिएगा, दो का संबंध किससे है, दो का संबंध आठ से है, ठीक है। दस का संबंध किससे होगा पूछ रहा है, जिस प्रकार से दो का आठ से है और पांच का संबंध किससे है, पचास से है। पांच दहा में पचास ना, दो चौको आठ। आगे बताइए क्या हो रहा है, दस का लॉजिक लगा है, एक हजार दो सौ सौ पचास सब आंसर आ रहा है। चार सौ चालीस भी दिया है क्या इसमें, चार सौ चालीस कैसे आंसर आ रहा है, चालीस भी आ रहा है। <laughs> लॉजिक बताए क्या लगा रहे हैं, आसान है, बहुत आसान है, प्रश्न में तो कुछ करना ही नहीं है। ऑप्शन आपके सामने, अच्छा ऑप्शन शरीर से ढक रहा होगा, कोई नहीं साइड में होगा। बताए सारे बच्चे, बताए क्या होगा। एक हजार वाले मार खाएंगे, एक हजार इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा, ठीक है। हाँ देखिए जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ना, एक हजार, एक हजार आंसर नहीं होगा, चालीस भी आंसर नहीं होगा। अब बताइए सौ आंसर होगा, दो सौ अस्सी होगा, कुछ भी दे देंगे, सौ, सौ भी नहीं होगा। अब बताएं क्या होगा, अभी भी गलत आ रहा है, <laughs> एक ही ऑप्शन बचा है। देखिए पांच का पचास से है तो पांच दहा पचास कर रहे हैं, नहीं, अगर पांच का स्क्वायर करें, पांच का स्क्वायर करके दो गुना कर दे, पांच का स्क्वायर पच्चीस गुना के पचास, समझ में आया। इसी प्रकार से देखिएगा दो का स्क्वायर करके दो गुना कर दे, दो का स्क्वायर चार, चार का दो गुना कर देंगे तो क्या होगा आठ, आठ यहां पे दिया हुआ है। ठीक इसी प्रकार से दस का स्क्वायर करके दो गुना कर दीजिए, दस का स्क्वायर सौ, सौ गुना का दो सौ, दो सौ क्या ऑप्शन में है, यहां पे क्या होगा इस क्वेश्चन मार्क पे दो सौ, हाँ ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है दो सौ, तो यही होगा आंसर दो सौ। बताएं क्लियर है, क्या आंसर होगा, दो सौ आंसर होगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले, समझ में आ गया है? हाँ नेक्स्ट चलिए, cgl 2022 का ये पूछा गया क्वेश्चन है, ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है, आसान है, इसका आंसर आप लोग देंगे और इंपॉर्टेंट भी है, इस प्रश्न को टेस्ट के तौर पे रखते हैं, आसान है, लॉजिक आप लोग तो लगा ही लेंगे। बात वही बोल रहा है जिस प्रकार से छह का संबंध बारह से, नौ का इक्कीस से, तो तीन का किससे होगा, बताइए। सारे बच्चे एक साथ बताए, कमेंट करें और आंसर दे। कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं हम देखना चाहते हैं, फटाफट कमेंट करें एक साथ। क्या प्रश्न में बोल रहा है, प्रश्न में देखिए बोला है छह का संबंध बारह से, नौ का इक्कीस से, तो तीन का किससे होगा, यहां पे लिख देते हैं। देखिए छह का संबंध किससे है, बारह से है, उसी प्रकार से नौ का संबंध किससे है, इक्कीस से है। लॉजिक आपको बताना है, तीन का संबंध किससे होगा। चलिए जुमन कुमार, कुछ बच्चे Ajay Kuntal very good, Arvind Maurya, Anuj Maurya, बहुत अच्छे, बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। चलिए बताइए सारे बच्चे आंसर दे एक साथ। कामिनी शुक्ला बहुत अच्छे, हितेश्वर पटेल बहुत अच्छे, श्रेया तिवारी, हाँ कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं, आप बहुत से बच्चे और भी आंसर दे रहे हैं। अंजलि पटेल, आरती, सुरेश, विनोद, मुकेश, प्रिंस, आलोक, बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, नाम नहीं ले पा रहे, कोई बात नहीं। विशाल, अनुराग आंसर आ रहे हैं। लॉजिक एक बार आप लोग बताएं तो देखिए कितने बच्चे लॉजिक बता रहे हैं कि क्या हो रहा है, कैसे आंसर आया है। छह का बारह है, नौ का इक्कीस है, तो तीन का क्या होगा, एक बार बताए तो लॉजिक क्या लगा है, लॉजिक बताइए। हाँ, कुछ बच्चों का नाम छूट गया है, आंसर दे रहे हैं, कोई बात नहीं। लॉजिक बता दीजिए, इसमें लॉजिक क्या लग रहा है, कैसे सॉल्व आप लोग कर रहे हैं ये तो बता दीजिए। क्या कर रहे हैं, गुना कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं, कितना गुना करके कितना जोड़े, कितना गुना करके कितना घटाए, ऐसा तो कुछ कर रहे होंगे ना आप, तभी तो आंसर आप लोगों का आ रहा है एबीसीडी। लास्ट ऑप्शन नहीं दिख रहा है, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा इसको छोटा कर देते हैं, नहीं दिख रहा है तो अभी दिखने लगेगा, अब शायद दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए देखिए हुआ क्या है, समझा देते हैं प्रश्न में। प्रश्न में हो क्या रहा है देखिए, छह दुना के बारह, लेकिन नौ के पहाड़ा में इक्कीस नहीं आएगा। अगर हम कर दे छह त्रि अठारह, ध्यान दीजिएगा, छह त्रि अठारह अगर हम कर दे, तीन गुना कर दे, छह त्रि अठारह, अब बारह है तो माइनस छह करना पड़ेगा, तीन गुना करके माइनस छह करना पड़ेगा। अच्छा अगर इधर भी कर दे क्या, नौ त्रि सत्ताईस, ध्यान दीजिएगा, नौ गुने तीन कर दे सत्ताईस और माइनस छह कर दे, थोड़ा सा समझिएगा सारे बच्चे ध्यान देंगे। देखिए दो गुना कहिए तो आया, लेकिन दो गुना पे ये नहीं आया, सब दोनों एक ही पैटर्न पर। तीन गुना किए तो अठारह हो गया, छह कम किए तो बारह हुआ, नौ का तीन गुना किए सत्ताईस हो गया, सत्ताईस में से छह जाए इक्कीस, समझ में आया? तो इधर भी हम क्या करेंगे, वही चीज करेंगे जो इधर किए। आ, तीन का तीन गुना, तीन त्रि के नौ, नौ में से छह घटाएंगे, नौ में से छह जा तीन, यानी तीन का संबंध तीन से होगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। बस क्या करना है, तीन गुना माइनस छह, लॉजिक क्या रहा, तीन गुना माइनस छह, क्लियर है, सभी को समझ में आ गया है? समझ में आ गया है तो ऐसा कमेंट करिए, फिर आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। वेरी गुड, हो रहा है सर। अच्छा चलिए नेक्स्ट देखिए, ये क्वेश्चन देखेंगे आप सभी लोग आंसर देंगे। ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, क्वेश्चन है तेरह, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले पद से पहले शब्द से संबंधित है। पक्षी का संबंध घोंसला से है तो खरगोश का संबंध किससे होगा? पक्षी का घोंसला तो खरगोश का क्या होगा, बताए, इसका आंसर दे, आसान है, इसमें कुछ नहीं है। बगीचा, व्हील, माद, पिंजरा। पक्षी का संबंध घोंसला से है तो खरगोश का संबंध किससे होगा? कमेंट करें, एक साथ सारे बच्चे कमेंट करें और बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए सभी लोग, और डेली आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए, कोशिश करेंगे तभी समझ में आएगा, मेहनत करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। चलिए कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं अलग अलग, ए बी सी डी सारे ऑप्शन आंसर आ रहा है, सारा आंसर नहीं है, ए बी सी डी सारे ऑप्शन आंसर नहीं है आपके, ठीक है।
लाइक की संख्या कम है, आप लोगों की संख्या ज्यादा है, ठीक है, तो लाइक सारे बच्चे कर दे। सबका आंसर ए बी सी डी आ रहा है, ऐसे नहीं होगा। देखिए पक्षी का घोंसला से कैसे संबंध हो सकता है, आप पहले तो सोचेंगे तभी तो आंसर देंगे। पक्षी का अगर घोंसला से संबंध बता रहे तो घोंसला क्या होता है? पक्षियों का रहने का स्थान होता है, उसका घर होता है। पक्षी कहां पे रहती है? घोंसला में रहती है, ठीक है। देखिए उसी प्रकार से खरगोश का जो घर होगा वो क्या होगा, उसको हम क्या बोलेंगे? बगीचा। बगीचा में आप दौड़ते हुए देखे होंगे, क्या उनका घर है बगीचा? नहीं। बिल, माद, पिंजरा। पिंजरा में खरगोश नहीं रहता है, ठीक है। माद, माद जो है ना खरगोश के लिए नहीं प्रयोग होता है। बिल जो है ना, खरगोश क्या होते हैं, बिल बना के रहते हैं। आंसर होगा बिल। आप देखे भी होंगे, गांव के जो बच्चे हैं देखे भी होंगे, खेत खलिहान में क्या करते हैं, खेत खलिहान में खरगोश बिल बनाते हैं। हाँ, रहने का स्थान जो है ना खरगोश का बिल, ठीक है, माद और पिंजरा नहीं, ठीक है। चलिए समझ में आ गया, आसान क्वेश्चन रहा। चलिए नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, तेरह तो समझ में आ गया, चौदह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह भी क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, इसका आंसर देंगे। ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे सबसे उसी प्रकार संबंधित है। क्या उसी प्रकार, यह प्रकार लिखा हुआ है, उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार, जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले पद से, पहले शब्द से संबंधित है। सिंपल भाषा में अगर बोले, देखिए बोला है चित्रण का कला से संबंधित है तो गद्य का संबंध है, चित्रण का कला से है तो गद्य का संबंध है, संगीत, साहित्य, नाटक, रंगमंच। बताए इसका बताइए आंसर, ये तो आसान है। Class six seven eight nine ten twelfth eleven twelfth सब ये सब पढ़े होंगे, गद्य पद्य ये सब पढ़े हैं ना, तो वही उसी गद्य की बात हो रही है। इसका आंसर सही आ रहा है, आ रहा है समझ में? हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छे। देखिए देखिए गद्य का संबंध संगीत से नहीं होगा, गद्य का संबंध साहित्य से होगा। गद्य नाटक नहीं है, रंगमंच नहीं है, गद्य का संबंध साहित्य से होगा। जिस प्रकार से चित्र, चित्र उत्र आप बनाते हैं तो किसके अंतर्गत, कला के अंतर्गत आता है, बोला जाता है ना कलाकार है। इसी प्रकार से जो गद्य होता है ना वो साहित्य का हिस्सा है, ठीक है। चलिए आगे देखें, वो यहाँ पे संगीत नाटक रंगमंच नहीं, आंसर होगा साहित्य, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, इसका आंसर आप बच्चे सारे देंगे। ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो चौथी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार पहली संख्या दूसरी संख्या से संबंधित है, ध्यान दीजिएगा, और पांचवी संख्या छठी संख्या से संबंधित है। चले यहां पे सिंपल भाषा में बोले, ऐसे आप देख लीजिए, इसको उल्टा समझ लीजिए, सात का संबंध 330 से है, किसका संबंध 203 से होगा, जिस प्रकार से 9 का संबंध 716 से, या आप इसको ऐसे बोल सकते हैं 716 का संबंध 9 से है और 330 का 7 से, तो 203 का संबंध इन चारों ऑप्शन में से किससे का होगा, किससे बताए। हाँ, किसका 203 का संबंध इन चारों विकल्प में से किसका होगा, चलिए बताएं, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाइए, दिमाग लगाएंगे तभी तो समझ में आएगा, ऐसे नहीं समझ में आएगा। कुछ भी आंसर नहीं दे देना है। ऑप्शन चार है तो इसका मतलब चारों सही नहीं है, उसमें एक ही ऑप्शन सही है। अच्छा समझा दे, देखिए सात का संबंध, देखिए एक बार समझिएगा, सात का संबंध 330 से, स्क्वायर करिए क्यूब करिए, देखिए किसके करीब आ रहा है, इतना तो आप लोग दिमाग लगा ही सकते हैं। किसका संबंध 203 से होगा, जिस प्रकार से 9 का संबंध किससे है, 716 से है। आ, देखिए सात, सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस होता है। अगर हम क्या करें, देखिएगा सारे बच्चे देखेंगे, ध्यान से दे समझेंगे तो समझ में आएगा। ध्यान से देखिए, अगर हम सात का क्यूब कर दे तो सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस, और ये दिया हुआ है क्या तीन सौ तीस, यानी माइनस कर दिया है इसमें से तेरह। कितना माइनस किया है, तेरह कम करके लिखा हुआ है ना, देख रहे हैं। आगे देखिए इसको, अगर हम नौ का क्या कर दे, क्यूब कर दे, तो नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस, इसमें भी क्या किया है माइनस तेरह, नौ में से तीन जा छह, दो में से एक जा एक, सात, माइनस तेरह करके लिख रहा है, क्यूब माइनस थर्टीन हो रहा है। लॉजिक क्या लग रहा है, क्यूब कर रहा है और उसमें से तेरह माइनस कर ले रहा है। अच्छा चलिए, तो माइनस तेरह कर रहा है तो आप इसमें प्लस तेरह अगर कर दे, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा देखिए, तो ये क्या हो जाएगा, आ सोलह हो जाएगा, छह छह एक छत्तीस छह के दो सौ सोलह, समझ रहे हैं। यहां पे अगर हम छह रख दे, ध्यान दीजिएगा, अगर यहां पे हम क्या रख दे, छह रख दे, तो छह का क्यूब क्या होगा, छह छह एक छत्तीस छह के दो सौ सोलह, और यहां पे माइनस तेरह कर दे तभी तो दो सौ तीन होगा। या आप क्या कर सकते हैं, प्लस तेरह करके देखेंगे क्या हो रहा है, प्लस तेरह करेंगे तो किसका वो क्यूब है, छह का, ऐसे भी समझ सकते हैं, तो आंसर हो जाएगा छह। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर होगा सी। बताइए समझ में आ गया है? हाँ छह छह एक छत्तीस एक दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में से तेरह जा दो सौ तीन। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सारे बच्चे समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर देंगे। SSC cgl 2022 का पूछा गया ये क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। सिंपल भाषा में बोले तो स्कूल का संबंध विद्यार्थी से है तो अस्पताल का संबंध किससे होगा? इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पर रखते हैं, देखते हैं कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो सही आंसर दे रहे हैं। स्कूल का संबंध विद्यार्थी से है तो अस्पताल का संबंध यानी हॉस्पिटल का संबंध किससे होगा? ठीक है, चार ऑप्शन दिया है, डॉक्टर, नर्स, मरीज, बीमारी। बीमारी, डॉक्टर, नर्स, सब आंसर आ जाएगा आपका। ए बी सी डी चारों ऑप्शन आंसर आएंगे, क्योंकि ये आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। चलिए फटाफट कमेंट करिए, इस प्रश्न में कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा समझिए, बताएं। सर संकल्प बैच में पेमेंट नहीं हो रहा है, दो तीन दिन से परेशान है। तो देखिए हम आपको बता दें, एक दो दिन से ना उसका सर्वर थोड़ा सा इशू चल रहा था, अब आज भी थोड़ा सा हो सकता है प्रॉब्लम आए। अगर प्रॉब्लम आप लोगों के लिए आएगा तो ठीक है, जो उसकी डेट है हम बढ़वा देंगे, ठीक है। हाँ डेट जो है ना वो हम बढ़वा देंगे ऑफर की। अगर समस्या रहा तो, नहीं समस्या रहा तो नहीं, आपका डेट नहीं बढ़ेगा, लेकिन अगर समस्या रहा तो हम देखते हैं, अगर ऐसी समस्या आ रही है तो। क्योंकि आज बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो आज के लास्ट टाइम पे, लास्ट डेट पे तो एडमिशन ही लेते हैं, ऐसा नहीं होता है। लास्ट डेट पे फॉर्म भी भरेंगे उसी में छूट भी जाता है। तो लास्ट डेट वाला समस्या जो है ना आप लोगों के साथ और लास्ट टाइम वाला वो छोड़ दीजिए, फिर आप देखिए सही रहेंगे, फिर टेंशन नहीं रहेगा। समझ में आ रहा है? ए बी सी डी सारे ऑप्शन आ रहे हैं। देखिए थोड़ा सा इसमें क्या करना है ना, दिमाग लगाना है, ज्यादा नहीं, बहुत हल्का सा दिमाग लगाना है। स्कूल का संबंध विद्यार्थी से है, अगर देखा जाए तो विद्यार्थी का संबंध स्कूल से है, मतलब विद्यार्थी स्कूल में जाते हैं क्या? ज्ञान को बढ़ाने के लिए, विद्या को अर्जित करने के लिए। विद्यार्थी क्यों स्कूल में जाते हैं? विद्या को अर्जित करने के लिए, अपनी ज्ञान को बढ़ाने के लिए, ठीक है। उसी प्रकार से अस्पताल में कौन जाएगा? डॉक्टर, मरीज, नर्स, मरीज, बीमारी। डॉक्टर डॉक्टरी बढ़ाने के लिए अस्पताल जाएगा? नहीं। नर्स मरीज अपना क्या इलाज कराने के लिए जाएगा, बीमारी, बीमारी अस्पताल में थोड़ी ना पहुंचेगी, मरीज जाएगा अपना क्या इलाज कराने के लिए, स्वस्थ होने के लिए, ठीक होने के लिए जाएगा अस्पताल। तो आंसर होगा मरीज। क्या होगा? मरीज। क्लियर है? चल नेक्स्ट देखिएगा। हाँ अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, ssc cgl 2022 का पूछा गया। उस विकल्प का चयन करें जो चौथी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार पहली संख्या दूसरी संख्या से और पांचवी संख्या छठी संख्या से संबंधित है। आ, बोल क्या रहा है, सैतालीस का संबंध नौ से है तो किसका संबंध चौदह से होगा जिस प्रकार से बानवे का अठारह से है। बताए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, सारे बच्चे आंसर दे, फटाफट कमेंट करें, बताए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक साथ कमेंट करें सारे बच्चे, देखें कितने लोग आंसर दे। सिंपल है, सिंपल है, बस आप इसको ऐसे देखिए, उल्टा देख लीजिए। अठारह का संबंध बानवे से है, नौ का संबंध सैंतालीस से है, चौदह का संबंध किससे होगा। चार विकल्प आपके सामने है, फटाफट आंसर दीजिए। पानी पीते हैं, सबका आंसर तब तक आ जाना चाहिए विथ लॉजिक। लॉजिक भी आपको बताना है कि आप तरीका क्या लगा रहे हैं, ये भी आप बताएंगे, ये नहीं तरीका नहीं बताएंगे, तरीका भी आपको बताना है, सारे बच्चे तरीका भी बताएंगे। चलिए एक साथ कमेंट करें, सारे बच्चे एक साथ कमेंट करें, क्या होगा आंसर। बहुत अच्छे, वेरी गुड। कुछ बच्चे बता रहे हैं, कुछ लोग नहीं बता पा रहे हैं। देखिए क्या हो रहा है इसमें, क्या हो रहा है इसमें पता चल रहा है कुछ? देखिए नौ का सैतालीस कैसे कर सकते हैं, अगर गुना करे, देखिएगा गुना करेंगे तो नौ गुने पांच, नौ पचे पैंतालीस प्लस दो सैतालीस, ऐसे ही सोचना है आपको, ऐसे ही सोचेंगे, ये नहीं कि कुछ भी सोचने लगिए। अठारह से नब्बे हुआ है तो अठारह गुने पांच, अठारह पच्चे नब्बे और प्लस दो करेंगे तो बानवे। अच्छा तो इधर भी गुने पांच कर लीजिए प्लस दो, चौदह पच्चे सत्तर, दो बहत्तर, सेवेंटी टू है। हाँ है, ऑप्शन नंबर ए में गुने पांच प्लस दो। क्लियर है? सभी को समझ में आ गया या कुछ लोगों को आया कुछ को नहीं आया? बताएं एक बार, समझ में आ गया तो एक बार यस सर कमेंट करिए, फिर आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जल्दी से कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए, बताइए।
सबका आ रहा है ना गुने पांच प्लस दो, वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही, समझ में आ गया है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह इसका आंसर आप लोग देंगे, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। उस विकल्प का, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। SSC mts 2022 का ये पूछा गया क्वेश्चन है। आ, हाँ अक्षरों वाला है, देखिएगा कुछ नहीं करना है। बी ए एल का संबंध ओ डी ई से है तो ए जी आर का संबंध किससे होगा? क्या है? B A L, B A L का संबंध किससे है? ओ डी ई से है। तो पूछ रहा है ए जी आर का संबंध किससे होगा, बताएं, इस क्वेश्चन का आंसर दे, सारे बच्चे आंसर दे। ना समझ में कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए तो प्लेस वैल्यू लिख लीजिए, नंबरिंग कर लीजिए कि ए बी सी डी जो है ना वो कितने नंबर पे कौन आता है, तो आपको समझ में आ जाएगा। बताए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक साथ कमेंट करिए। चार ऑप्शन भी आपके सामने है, आप तो बता सकते हैं, फटाफट बताइए, एक साथ कमेंट करें। सर बता दो, नहीं आ रहा है। अरे थोड़ा सा टाइम तो लगा लो, अपने समझ लियो क्या हो रहा है। सर सामने से हट जाओ, अच्छा सामने से हट गए। एसएससी जीडी वाले बच्चे दौड़ की तैयारी करते रहे, हम आप लोगों को पहले भी बता चुके हैं ना कि कभी-कभी आपको क्या होता है ना, पता चलेगा चार दिन बाद दौड़ है। तो जिन बच्चों का नंबर है, ठीक-ठाक नंबर है, तो दौड़ करिए, स्टार्ट रखिए, दौड़ की तैयारी करते रहिए। पहले से ही बता चुके हैं आप लोगों को। समझा दे, नहीं समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है। देखिए बी कितने नंबर पे, दो पे, ए कितने पे, एक पे, एल कितने पे आता है, बारह पे, ओ कितने पे आता है, समझिएगा, ओ आता है चौदह पे, डी कितने पे आता है, चार पे आता है, ई कितने पे आता है, पांच पे आता है। थोड़े से दिमाग लगाइएगा, सारे बच्चे देखेंगे, समझेंगे। आ, देखिएगा क्या हो रहा है। ओ सॉरी, ओ है ना, ओ है, ओ पंद्रह है, क्या है, ओ पंद्रह है, ध्यान दीजिएगा, समझेंगे, ओ पंद्रह है। यहां देखिए बारह से प्लस तीन पंद्रह, एक तीन चार, दो तीन पांच, उल्टा बस कर दीजिए। देखिएगा कैसे चल रहा है, एल ओ ए डी और बी ई, समझ रहे हैं ना? इसी प्रकार से या ऐसे देखिएगा, आर का क्या होगा, पहले तो प्लेस वैल्यू लिखिए, क्या लिखेंगे, प्लेस वैल्यू। आ देखिए ए कितने पे, एक पे, जी कितने पे आता है, सात पे, आर अठारह पे। तो यहां पे क्या करेंगे, पहले देखिए सब में क्या हुआ है, प्लस तीन हुआ है, तो अठारह में क्या करेंगे, प्लस तीन करेंगे, अठारह तीन इक्कीस, सात में क्या करेंगे, तीन जोड़ेंगे, सात तीन दस, एक में तीन जोड़ेंगे, एक प्लस तीन क्या होगा, चार, इक्कीस दस चार, इक्कीस का मतलब क्या होगा, टी यू, इक्कीस का मतलब यू, टी का मतलब बीस होता है, इजोटी पता है ना, उसी पे कैलकुलेट किया जाता है। आ, दस का मतलब क्या होगा, जे होगा, और चार का मतलब क्या होगा, डी होगा, U J D, U J D, U J D. Answer आ रहा है सबका, पीछे से स्टार्ट करके प्लस थ्री, वेरी गुड, बहुत अच्छे, हाँ एकदम सही, प्लस थ्री हो रहा है। हाँ लास्ट वाले को फर्स्ट, या आप इसको ऐसे भी क्रॉस भी कर सकते थे, कैसे देखिए बी ए एल है ना, इसको आप ऐसे भी क्रॉस कर लेते और सब में क्या करते, प्लस थ्री कर देते, प्लस थ्री कर देते तो भी आपका वैसे ही आता, उल्टा कर देना है और कुछ नहीं। ठीक है, समझ में आ गया है, क्लियर है। नेक्स्ट चले अगले क्वेश्चन के तरफ, समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, SSC mts 2022 का है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। और सी आर ए डब्ल्यू का संबंध किससे है, देखिएगा डी जेड आई एक्स से है तो एम ओ सी के मॉक का संबंध किससे होगा पूछ रहा है। चलिए सी आर ए डब्ल्यू का संबंध D Z I K I X है, आई एक्स से है तो बोल रहा है एम ओ सी के मॉक का संबंध किससे होगा, ये आप सभी को बताना है। फटाफट बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए कितने लोग बता रहे हैं, बताइए जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर दे, एक साथ बताएं। हाँ लॉजिक भी आपको लगाना है, लॉजिक भी लगाइए, ये भी बताइए, लॉजिक लगा के ही बताइए क्या आ रहा है, समझा दे। कुछ बच्चे ऐसे समझ ही नहीं पा रहे हैं, सिंपल क्वेश्चन है। अच्छा कुछ लोग बता रहे हैं सर ऐसे हो रहा है, एक लड़का कोई क्वेश्चन लिख रहा है, क्वेश्चन आप लोग भेज दीजिएगा उस पे Instagram पे, अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, क्वेश्चन है, यहाँ पे रुकता नहीं है, बहुत तेजी से कमेंट चलता है ना, तो आप लोग Instagram पे मैसेज कर दीजिएगा जो भी आपके पास क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन होगा करा देंगे क्लास में, नहीं तो वहां पे आपको समझा देंगे, ठीक है। चलिए देखिए, कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, कुछ नहीं करना है, समझने का प्रयास करेंगे आप सभी स्टूडेंट। देखिए C R A W D X, ध्यान दीजिएगा, सारे बच्चे अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। देखिए W का D अपोजिट, A का Z अपोजिट, R का I अपोजिट, C का X अपोजिट। अपोजिट समझ रहे हैं ना, अपोजिट समझ रहे हैं ना, क्रॉस करके अपोजिट करिए या उल्टा करके अपोजिट कर रहा है बस, और कुछ नहीं। अपोजिट का मतलब क्या होता है, देखिए अपोजिट का मतलब ए से जेड तक होता है, A B C D E F G H I J K L M, total कितने होते हैं, 26 होते हैं ना, तो 13 तो लिख दिए, 13 इसके नीचे लिख दीजिए। एम के बाद क्या लिखेंगे, एन, एम का विपरीत एन, ठीक है, M N O P Q R S T U V W X Y Z, ये एक दूसरे के विपरीत हो गए। ऐसे भी लिख सकते हैं अगर याद नहीं तो, वैसे आपको याद होना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। चले तो यहां पे आप देख सकते हैं एम, ध्यान दीजिएगा, आप उल्टा लिखेंगे, के का विपरीत क्या होगा, अगर के की विपरीत की बात करें तो देखिए के का, अगर आप नहीं पता है तो के का पी क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। फिर देखिए सी का क्या होगा, सी का देखिए सी कहाँ है, सी, सी का एक्स, ऐसे देख लीजिए। ओ का विपरीत क्या होगा, एल, देखिए ओ कहाँ है, ओ एल, ऊपर नीचे एक दूसरे के विपरीत है, एल। फिर एम है, एम का देखिए क्या है, एम का एन होगा, एम का एन, तो ये हो जाएगा एन। यानी इस क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा, P X, P X L N, P X, P X L N, P X L N, P X L N, option number D, option number D विपरीत। सर याद हो गए बहुत पहले सर जी, अच्छा बहुत अच्छी बात है, याद है तो, हाँ याद रहना चाहिए, याद रहना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आप लिखेंगे, इसे भी लिखने में आपको 10-15 सेकंड लग जाएगा, बहुत तेजी से लिखेंगे तो भी, ठीक है। याद रहेगा तो फटाफट दिमाग में आएगा, आंसर दीजिए, ढूंढने में आपको 2-4 सेकंड लग जाएगा, तो टाइम बचेगा, याद रहना चाहिए। क्लियर है, समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है SSC mts 2022। उस विकल्प का चयन करें जिसमें अक्षर समूह का, अक्षर समूहों का युग्म प्रकार संबंध साझा करता है, जिसमें अक्षर समूहों का युग्म प्रकार संबंध साझा करता है, जिस प्रकार दिए गए अक्षर समूह द्वारा साझा किया गया। अच्छा सिंपल भाषा में आप ऐसे देखिए, Fair F A I R का जी वाई जे पी लिखा है, तो इसी प्रकार से कौन सा किसका संबंध होगा? चारों ऑप्शन में सेम जैसे इसका संबंध है किसका, एफ ए आई आर का संबंध किससे है? जी वाई, जी वाई जे पी से है। तो आप बताएं इनमें से किसका संबंध किससे होगा, बताएं एक बार। देखिए इस क्वेश्चन को सारे बच्चे। सर इंग्लिश की क्लास यूट्यूब पर कब चलेगी? अच्छा, इंग्लिश की क्लास की बहुत ज़्यादा डिमांड है आप लोगों की। देखिए ऐप पे तो चल रहा है ना, यूट्यूब पे भी हम आप लोगों के लिए 10-15 दिन के बाद, 10-12 दिन, 15 दिन नहीं 12 दिन मान लीजिए, क्लास चलवा देंगे, इस पे भी कंटिन्यू करा देंगे, ठीक है। क्या पिछला क्वेश्चन क्या था, ये तो कर लिया ना, ठीक है। चलिए इसका आंसर दीजिए। समझ में आ रहा है? एबीसीडी सारे ऑप्शन वाले, <laughs> सारे ऑप्शन नहीं देना है, उसी ऑप्शन को आंसर देना है जो सही हो। कैसे पता चलेगा कौन सही है? देखिए समझना पड़ेगा तभी तो समझेंगे। नहीं समझ में आ रहा है ना तो आप ऐसे कर लीजिए, देखिए समझिए, नहीं समझ में आ रहा है नंबरिंग कर सकते हैं और आप थोड़े से दिमाग लगाएं तो समझ भी सकते हैं। देखिए थोड़े से समझिए, अभी समझाते हैं। एफ कितने पे आता है? एफ छः पे आता है, ए एक पे आता है, आई नौ पे आता है, आर कितने पे आता है? आर अठारह पे आता है, जी कितने पे आता है? सात पे आता है, वाई कितने पे आता है? पच्चीस पे आता है, जे कितने पे आता है? दस पे आता है, पी कितने पे आता है? सोलह पे आता है। बात अगर करें तो छः से सात हुआ, मतलब हुआ क्या है? प्लस वन हुआ। एक से क्या हो गया है? पच्चीस हुआ है। थोड़ा सा दिमाग लगाना है, एक से पच्चीस हुआ, अगर थोड़ा सा पीछे हम जाए तो ए से पहले जाएंगे जेड, जेड से पहले वाई, यानी माइनस टू हुआ है। अब ये मत बोलिएगा एक माइनस दो पच्चीस होता है ना, अल्फाबेट में पीछे जा रहे हैं ना कि नंबर में जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद से देखिएगा ये आपका क्या है, आ, नौ है, नौ का दस लिखा है यानी प्लस वन किया है। अठारह का क्या लिखा हुआ है? सोलह लिखा हुआ है। आ, देखिएगा नौ का, नौ का दस प्लस वन, अठारह का सोलह है यानी माइनस टू। वो क्या रहा है? Plus one minus two plus one minus two. ये सीरीज क्या इसमें चला है, इसमें लॉजिक क्या लगा है? Plus one plus one minus two, इस प्रकार से चला है ना। और देखिएगा प्लस वन माइनस टू करेंगे, ठीक है। चलिए plus one minus two plus one minus two, यही तो चल रहा है। आर का प्लस वन करेंगे, आर का एस, ठीक है, माइनस टू करेंगे, ए का वाई, बहुत अच्छे, प्लस वन फिर करेंगे एम एन, एन के बाद ओ, ना ऐसा पहला तो हो ही नहीं रहा है। फिर देखिएगा प्लस वन करेंगे तो टी का यू और माइनस वन करेंगे ओ का एन, ध्यान दीजिए बहुत अच्छा, यू का भी, यू का भी, ठीक है, plus one minus two minus two करेंगे, क्या आ रहा है? ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, नहीं, दो सेकेंड समझिएगा एक बार। T O U R, T O U R का संबंध U N U N V P से है, ठीक है। देखिए लिख देते हैं 20 15 20 15, ये होगा बी, सॉरी यू है ना 21, आर 18, यू होगा 21, एन 14 और भी हो जाएगा बाईस, पी हो जाएगा 16। तो यहाँ पे देखें 20 1 21 मतलब हुआ है प्लस वन, और यहाँ से 14 हो गया है ना, 14 हो गया है, देखिएगा 14 हो रहा है, ये नहीं होगा, ये आपका क्या हुआ है प्लस वन माइनस टू होना चाहिए, यानी यहाँ एम होना चाहिए ना कि एन, गलत है, बी ऑप्शन नहीं होगा, बी ऑप्शन नहीं होगा। सी देखे तो प्लस वन, सी का डी तीन चार, आर अठारह, ये सोलह, यानी कि माइनस टू, ठीक है। ओ का पी प्लस वन, डब्ल्यू का यू, डब्ल्यू तेईस माइनस टू होना चाहिए और यू इक्कीस, बहुत अच्छा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, plus one minus two plus one minus two, option number C होगा। क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का बताए तो आंसर होगा D P P U, C R O W D P P U. बताए क्लियर है, समझ में आ गया सभी बच्चे को समझ में आ गया? बताइए। Thank you sir, nice class. अभी क्वेश्चन और है, भागना नहीं है। Thank you sir, nice class बोल रहे हैं। अभी क्वेश्चन और है, 25 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन नहीं है। क्लियर है? आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। झकास क्लास, अभी भाग रहे हैं क्या 20 क्वेश्चन पे? चलिए क्वेश्चन नंबर 21, SSC mts 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है 21, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, समझिएगा। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें संख्याओं के बीच वही संबंध है जो नीचे दिए गए समूह की संख्याओं के बीच है। क्वेश्चन बोल रहा है आठ अठारह अड़तालीस, आठ अठारह अड़तालीस जिस प्रकार संबंधित है उसी प्रकार इनमें से कौन सी संख्या संबंधित है? क्या है? आठ है, अठारह है और अड़तालीस है। जिस प्रकार से ये आपस में संबंधित है उसी प्रकार से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन है। बताइए फटाफट कमेंट करिए, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए तो हम देखना चाहते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। देखें, मैं तो चला सर, नहीं जाइए नहीं, अभी देखिए, जाने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत है। अगले महीने एग्जाम है mts की, उसके बाद से आपकी 14 जुलाई से cgl की एग्जाम है, पढ़ना है, ऐसा नहीं है, पढ़ना पड़ेगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बहुत है सर आज के लिए। जब 10 क्वेश्चन कराते हैं तो सर क्वेश्चन बढ़ा दो, क्वेश्चन बढ़ा दो, जब 10 से ज़्यादा होता है तो बहुत है, मार खाएंगे। अब आप लोगों की क्लास 2 से 3 घंटे की सोच रहे हैं कराने के लिए। डेली यूट्यूब पे जो क्लास है ना वो 2 घंटे 3 घंटे की क्लास हो लगातार, 2 घंटे से कम ना हो।
ठीक है, बोलिए तैयार हैं या नहीं? तैयार हैं तो पढ़ाएंगे। साइड हो जाओ सर। अच्छा हाँ, मैं नहीं पता था कि ऑप्शन भी आप लोग देख रहे हैं। कुछ बच्चे सॉल्व कर देते हैं तुरंत। सॉल्व क्या करें, ऑप्शन से ही तो देखना है। सर आप मेरा कमेंट नहीं पढ़े, कमेंट सबका पढ़ रहे हैं। यहाँ देखो, बताओ आप सारे बच्चे बताओ, आठ अठारह अड़तालीस है कैसे होगा? समझिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। आप लोग दिमाग लगाएंगे तो समझ में आएगा। छह बारह अड़तालीस, चार आठ बारह, लॉजिक क्या लगेगा? सारे बच्चे एक बार दिमाग लगाएं, क्वेश्चन का बताएं, समझें, इस क्वेश्चन को दिमाग लगाएं, समझे। कुछ नहीं है, सिंपल है, बहुत ही आसान है। बस छोटी संख्या को कुछ ऐसा सोचिए कि बड़ी संख्या में कन्वर्ट करे, ठीक है। हाँ, दो छोटी संख्याओं को ऐसा सोचिए कि बड़ी संख्या में कन्वर्ट कर ले। फटाफट कमेंट करिए, सारे बच्चे एक साथ कमेंट करें। सिंपल है, बहुत ही आसान है, प्रश्न में कुछ भी नहीं है। चलिए एक साथ कमेंट करें। अच्छा दो सेकेंड, आठ अठारह अड़तालीस, दस जोड़ दिया, नहीं समझ में आ रहे, एक बार देखिए, दस बीस, क्वेश्चन क्वेश्चन गलत है। दो सेकेंड, दो सेकेंड, दो सेकेंड बता रहे हैं। अब सॉल्व करिए तो आठ बारह अड़तालीस, अब सॉल्व करिए तो सारे बच्चे आठ बारह अड़तालीस, ये क्वेश्चन गलत है। आठ बारह अड़तालीस करिए, आठ बारह अड़तालीस करिए एक बार, आठ बारह अड़तालीस करिए एक बार इस क्वेश्चन को देखिए तो नहीं आ रहा है। चलिए आठ बारह अड़तालीस, आठ बारह अड़तालीस, क्वेश्चन क्वेश्चन में मिसप्रिंट है, टाइपिंग मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक है, कोई बात नहीं। चलिए अब करिए, सारे बच्चे एक साथ करें, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आठ बारह अड़तालीस करिए एक बार, क्या होगा, इसे करिए। आठ बारह अड़तालीस, अब आ रहा है, कर रहे हैं सर। अच्छा देखिए आठ बारह अड़तालीस, दो छोटी संख्याएं आपको दिख रही है, एक बड़ी संख्या दिख रही है। तो अगर हम कर दे आठ गुने बारह, क्या कर दे, आठ गुने बारह, तो बारह बटे क्या होगा, छियानवे, छियानवे हो रहा है, छियानवे को दो से भाग करिए तब जाके होगा अड़तालीस। मतलब दो छोटी संख्याओं का गुणा करके आधा कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए तो बारह छह के बहत्तर, बहत्तर का आधा छत्तीस होगा, नहीं, चार बटे बत्तीस का आधा सोलह, नहीं, छह अट्ठे अड़तालीस का आधा चौबीस, नहीं, चार बटे बत्तीस का आधा सोलह। ऑप्शन नंबर डी क्लियर है, ऑप्शन नंबर डी, ये चीज क्लियर है, समझ में आ गया? हाँ मिसप्रिंट था, कोई बात नहीं। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर, टाइपिंग में आज थोड़ी बहुत दिक्कत हुई है, ठीक है, क्योंकि ये एक एक स्टेप में नहीं था, क्वेश्चन दो दो स्टेप में था, ठीक है, हम बता देते हैं, कोई बात नहीं। इसे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें संख्याएं एक दूसरे से उसी तरह संबंधित है जिस तरह से निम्न समुच्चय की संख्याएं एक दूसरे से संबंधित है। SSC CHSL 2022 का ये पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए इसमें दो प्रकार की संख्याएं दी हुई थी, एक बार हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं फिर आपको बताते हैं। तीन सौ साठ वाला है ना ये, दो सेकेंड, चलिए 360 करके लिखा है, दो सेकंड इस क्वेश्चन को एक बार हम देख लेते हैं, तब तक आप लोग देखिए 360 12 60, इस वाले क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, सारे बच्चे बताएं। चलिए ये CHSL question है, ये सही है, 360 12 60 ही है, ठीक है, कोई बात नहीं, बताए, दो स्टेप में नहीं है, बताओ, सारे स्टूडेंट एक साथ बताएंगे। देखिए 360 12 60 क्या है, 360 360 12 60, जिस प्रकार से संबंधित है उसी प्रकार से इन चारों विकल्पों में से किसका संबंध है बताइए।
देखिए इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाया जाता है, बहुत ही सिंपल ये क्वेश्चन है। आप ये देखेंगे इसमें बड़ी संख्या क्या है, 360, 12 और 60 छोटी संख्या है। तो इन छोटी संख्याओं को क्या करे कि ये 360 हो जाए। तो अगर हम क्या कर दे, अगर हम गुना कर दे, अगर इन दोनों संख्या का गुना कर दे, 12 गुने 60 तो बारह छह के बहत्तर, सात सौ बीस, और 720 को क्या कर दे, भगे दो कर दे, आधा कर दे, तो 360 होगा। ठीक है, 360 कैसे आया है, दोनों संख्याओं का गुना किए, आधा कर दिए। ठीक है, चलिए अब देखिए, अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे तेरह गुने चौदह चौवन करेंगे, उन्नीस गुने छत्तीस, ना। देखिए अगर हम देखें, समझिएगा, तीन चौक को बारह, बारह का आधा करेंगे, दो का आधा, ठीक है, लास्ट में एक या छह ऐसा कुछ होगा, लेकिन नहीं, यहां पे दो इकाई अंक पे दिया है, नहीं सोचना है। नौ छके देखिएगा, छह नवा चौवन, चार का आधा दो, इसको हम लोग एक बार सोच सकते हैं। क्या उन्नीस गुने छत्तीस करेंगे तो उन्नीस छके एक सौ चौदह का चार हासिल क्या होगा, ग्यारह, ठीक है। आ, उसके बाद से उन्नीस तिया संतावन, संतावन दस सड़सठ एक अड़सठ, ठीक है, सिक्स एट फोर, हाँ छह सौ कितना हो गया, चौरासी। अब इसको कर दीजिए भागे दो, तो थ्री फोर टू, तीन सौ बयालीस, उन्नीस छत्तीस, हाँ ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, क्या होगा, बी होगा। और बाकी आप पांच बट्टे चालीस आधा नहीं, छह चौको चौबीस, चार का आधा आठ ना, ऐसा कुछ नहीं। एक यूनिट डिजिट से आप चेक कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि सारे ऑप्शन को आप गुना ही करिए, सारे ऑप्शन को गुना करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ इतना तो दिमाग लगा सकते हैं, जिसका आ रहा है उसका आप चेक कर लीजिए, सारे ऑप्शन को गुना करने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। समझ में आ गया, आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। समझ में आ गया है तो सारे बच्चे लाइक जरूर कर दे आज की क्लास को। क्वेश्चन नंबर 23 बहुत ही अच्छी क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ssc cgl 2022 का ये पूछा गया क्वेश्चन है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे सबसे उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। कांपना का संबंध अगर डर से है तो लंबी सांस लेना का संबंध किससे है? दर्द, राहत, उम्मीद, गुस्सा। आसान क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। इसका आंसर बताइए, सारे बच्चे बताए। इसमें थोड़ा सा बता भी दीजिएगा कैसे है, बताए सारे बच्चे बताए, एक साथ आंसर दे, क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का।
आप इसको थोड़ा सा महसूस करिए, प्रश्न को देखिए, सोचिए, सोचेंगे, समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बोल क्या रहा है? बोल रहा है कांपना डर, लंबी सांस लेना। देखिए, डर लगेगा तो आप क्या करेंगे? कांपने लगेंगे। कोई गलत काम कर दीजिए और उसके बाद डर जब लगा तो कांपेंगे, यानी कांपेंगे कब? जब डर लगा तब। अब कुछ लोग बोलेंगे ठंडी लगेगा तब, नहीं, देखिए यहाँ पे डर का जो संबंध दिया है वो कांपना से दिया है। तो बताइए, दर्द होगा तो आप क्या लंबी सांस लेंगे? नहीं, दर्द में तो चिल्लाएंगे। लंबी सांस कब लिया जाता है? जब आदमी थका रहता है, हारा रहता है, राहत मिलती है, आराम मिलता है तब। राहत, उम्मीद है तो लंबी सांस लेंगे? नहीं। गुस्सा है, ब्लड प्रेशर हाई होता है, लंबी सांस लेंगे? नहीं। जब राहत मिलेगा तब लंबी सांस। बस सिंपल है, आसान है, क्लियर है। नेक्स्ट चले, हाँ क्या होगा? राहत इसका आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे, ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं, राहत मिली। अभी राहत मिलेगा दो क्वेश्चन बाद। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। विकल्पों में से उस समूह का चयन कीजिए जिसमें दी गई संख्याओं के बीच वही संबंध है जो संबंध नीचे दिए गए समुच्चय की संख्याओं के बीच है। अच्छा, यहां पे देखिएगा दो समुच्चय दिया गया है, 21, 225, 9 जिस प्रकार संबंधित है वही लॉजिक इसमें भी लगा है 12, 49, 2 में। तो वही लॉजिक इन चारों ऑप्शन में किसका है? ये क्वेश्चन है, थोड़ा सा अलग लेवल का क्वेश्चन है। 2022 cgl का क्वेश्चन है, अलग पैटर्न पे है, थोड़ा सा समझ लीजिए क्या होगा, बताइए इस क्वेश्चन का। ssc cgl 2022 में पूछा गया है क्वेश्चन। 2022 का जो पेपर हुआ ना, 2022 का पेपर नहीं, डेट वाला पेपर है। ये ना सोचिएगा कि 2022 अभी 23 का हो जाएगा तो इसमें क्वेश्चन आ जाए ना, ऐसा कुछ नहीं है। ये पेपर हुआ है 2022 में, उसका क्वेश्चन है। एग्जाम खत्म होने के बाद राहत मिलता है। अच्छा चलिए बताइए इस क्वेश्चन का। आईटीबीपी के लिए क्लास ठीक रहेगा। Reasoning अगर आती है आप लोगों के एग्जाम में, जो भी एग्जाम है Reasoning का है, Analogy टाइप पार्ट टॉपिक है तो इम्पोर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि Analogy में कुछ अलग आएगा, यही आएगा। ठीक है, पढ़ाई करिए आप लोग। बताएं क्या आंसर आ रहा है? इक्कीस दो सौ पच्चीस नौ बारह उनचास दो, बताइए इसका आंसर क्या होगा।
नहीं समझ में आ रहा है? देखिए संख्या यहाँ पे दिया गया है, दो ग्रुप है, एक है 21, उसके बाद से क्या है 225, फिर है 9, दूसरा है देखिएगा दूसरा क्या दिया हुआ है बारह उनचास, अब तो समझ में आ गया होगा दो, ये सॉरी बारह है, क्या है बारह इक्कीस नहीं, ये बारह, बारह उनचास दो। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो समझ में आएगा। अभी हम आप लोगों को क्या बताएं, दो छोटी संख्या है, इक्कीस और नौ छोटी संख्या है, जबकि दो, दो सौ पच्चीस बड़ी संख्या है। इक्कीस और नौ को अगर हम क्या करें, इन दोनों संख्या को जोड़ दे, इक्कीस प्लस नौ क्या होगा तीस, ये दो सौ पच्चीस है, उनचास है, दो सौ पच्चीस पंद्रह का स्क्वायर है, और भागे कर दे हम दो, आधा कर दे तो पंद्रह होगा, और पंद्रह का क्या कर दे, पंद्रह का स्क्वायर, तब जाके ये होगा दो सौ पच्चीस। समझ में आया? इसी प्रकार से बारह और दो जोड़ देंगे तो बारह दो चौदह, चौदह को अगर दो से भाग कर दे सात हुआ, फिर क्या करेंगे सात का स्क्वायर करिए फिर उनचास, मतलब दो छोटी संख्याओं को जोड़ दिए, पहला और तीसरा संख्या को जोड़ के आधा करके स्क्वायर करने हैं तो बीच वाला नंबर मिल रहा है। ठीक है, चलिए अब यहां पे देखिए सारे बच्चे, चौदह दो क्या होगा सोलह, सोलह का आधा आठ, आठ के स्क्वायर चौसठ, पहला ही ऑप्शन सही है। अच्छा ग्यारह सात उन, ग्यारह सात अठारह, अठारह का आधा नौ का इक्यासी, ना अठारह है, पंद्रह तीन अठारह नौ नौ इक्यासी, तेरह छह क्या हो जाएगा उन्नीस का आधा नास पॉइंट में गया, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। क्या होगा? ए होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। समझ में आ रहा है? फटाफट लाइक कर दीजिए सारे बच्चे, मन लगा के तैयारी करिए, जबरदस्त तरीके से पढ़िए और कोशिश करिए आपका ज्यादा से ज्यादा समय पढ़ाई में लगे, क्योंकि पढ़ाई एकमात्र ऐसा विकल्प है जिससे आप एग्जाम को पास करेंगे, सिलेक्शन लेंगे और आपकी लाइफ शानदार होगी। डेली क्लास को ज्वाइन करिए। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ssc maker ऐप पे बेस्ट कोर्स चल रहा है, कम फी में बेहतरीन क्लासेस चल रही हैं, तो सारे बच्चे जुड़े, ऐप से भी जुड़ जाइए। इस क्लास की PDF आपको ऐप पे दिला देंगे, तो वहां से PDF को डाउनलोड करके अपने आप से भी प्रैक्टिस करिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है और इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं। ssc cgl 2022 का पूछा गया क्वेश्चन है। विकल्पों में से उस समूह का चयन कीजिए जिसमें दी गई संख्याओं के बीच वही संबंध है जो जो संबंध नीचे दिए गए समुच्चय की संख्याओं के बीच है। बयालीस अठारह तीन का संबंध जिस प्रकार से है उसी प्रकार से छत्तीस चौदह चार का भी है। अब देखिए पहले क्या आता था, एक ही आ जाता था, अब दो दे रहा है, इन दोनों में एक ही रिलेशन होगा और वही रिलेशन इसमें ढूंढना है।
ये सब थोड़े से पैटर्न में चेंज किया है क्वेश्चन की। तो देखिए जो भी आपका लेटेस्ट पैटर्न है, जैसे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, हर टाइप के हम क्वेश्चन कराएंगे। आगे आपके जो चैप्टर होंगे उसमें और भी क्वेश्चन अलग अलग टाइप के शामिल करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को पढ़ना है। क्लासेस Chapter Wise चल रही है, क्लासेस डेली आपकी ये रात आठ बजे से चल रही है। तो जुड़िए, पढ़िए, मन लगा के तैयारी करिए। बताइए क्लियर है क्वेश्चन, समझ में आ रहा है, लॉजिक क्लियर है? इसका आंसर दीजिए एक बार आप लोग, लॉजिक भी बता दीजिए, इसका लॉजिक आप क्या लगा रहे हैं बताएं। क्या है, संख्या लिख देते हैं। देखिए संख्या लिख देते हैं बयालीस अठारह तीन, क्या है बयालीस अठारह तीन, और एक और है दिया हुआ है छत्तीस चौदह चार, ठीक है। बताए इसका क्या होगा? सिंपल है, आसान है, कुछ तो करना ही नहीं है। बता रहे हैं, बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं आंसर। प्रिंस राय, अमोद, सतीश, प्रिया, अंजलि, बॉबी, नेहा, अरुण, प्रगति, रागिनी, कोमल, अनुज, आकाश, स्नेहा, रोहित, आनंद, सत्यम, बहुत सारे बच्चे, प्रद्युम्न, जगनारायण, क्या अनुराग वर्मा, अजय, उषा, काजल, पंचू, उमा, प्रिया, रोहित, मगन, ज्योति, शिवा, प्रिया, रणजीत, पल्लवी, गुलशन, आकाश, बहुत देवव्रत, बहुत सारे बच्चे हैं जो आंसर दे रहे हैं, लगातार आंसर दे रहे हैं। अब समझ में आ गया है ना लॉजिक क्या हो रहा है, क्या किया जाता है। दो छोटी संख्या को देखिए, ज्यादातर को आप क्वेश्चन में ही होता है। अगर दो छोटी संख्या को देखें, कहने का मतलब है अठारह और और आप तीन, अगर अठारह तीन को हम क्या करें इक्कीस हो जाए, अगर अठारह प्लस तीन कर दे तो इक्कीस होगा, और इसका दो गुना कर देंगे तो बयालीस हो जाएगा। मतलब दो छोटी संख्याओं को जोड़ के दो गुना। अच्छा तो इधर भी आपको देखना है, अगर ये करे क्या चार और चौदह, चौदह चार अठारह, अठारह का दो गुना करेंगे छत्तीस, हाँ दिया हुआ तो है। चलिए तो इसी प्रकार से अब ऑप्शन में आइए, दो छोटी संख्या तेरह चार सत्रह, सत्रह दूना के चौंतीस, पहला ही ऑप्शन, बीस चार चौबीस दूना के अड़तालीस, बाईस दूना चौवालीस, पंद्रह पांच बीस दूना के चालीस, ना ऑप्शन नंबर ए ही हो रहा है और कोई नहीं हो रहा है। क्या हो रहा है? ऑप्शन नंबर ए आंसर है। बताइए क्लियर है, समझ में आ गया है सभी को या दोबारा समझाए? समझ में आ गया है तो एक बार यस सर कमेंट कर दीजिए सारे बच्चे। देखिए आप लोगों के लिए मेहनत जारी है, बेहतरीन तरीके से क्लासेस कराने वाले हैं, Chapter Wise पढ़ाने वाले हैं। बस आप लोग मेहनत करिए, पढ़िए, सिलेक्शन लीजिए। चलिए 25 क्वेश्चन आज की क्लास में कराए हैं। क्लास आप लोगों को आज की कैसी लगी है एक बार कमेंट करके सारे बच्चे बताएं। क्लास अच्छा लगा है तो सारी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छा लगा है, जितने भी आप लोगों को मतलब पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए सारे बच्चे, शेयर जरूर करिएगा। आपके पास जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है, जितने भी नए स्टूडेंट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। और एक बार जल्दी से कमेंट करके ये बताइए आज की क्लास में आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए, फटाफट कॉमेंट करें।
आज की क्लास में आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही किए हैं कमेंट करके बताएं। क्लास कैसा लगा है ये भी कमेंट करिए। ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, हम आपको बता दें जितने भी स्टूडेंट हैं जो SSC CGL exam की तैयारी कर रहे हैं, तो देखिए SSC cgl 2023 exam को ध्यान में रखते हुए SSC maker ऐप पे हम लोग चला रहे हैं संकल्प बैच। 100% सिलेक्शन के लिए ये बैच चल रहा है। इस बैच में आपकी सभी की सभी क्लासेज एकदम बेसिक से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। नोटिफिकेशन आ गया है SSC cgl 2023 का, फॉर्म भर दीजिए, तैयारी में लग जाइए, अपने सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करिए, ठीक है। सभी बच्चे इस बैच से जुड़ जाएंगे। आप सभी को पता है SSC maker ऐप पे जो क्लासेस चलती हैं उसकी फी बहुत ही कम रखी जाती है, सभी बच्चों को ध्यान में रख के फी रखी जाती है। और इस बैच की फी है मात्र पाँच सौ रुपए। इसमें टीयर वन प्लस टीयर टू दोनों की ये फी है। इसमें भी जो स्टूडेंट SSC maker ऐप पे ऑलरेडी किसी कोर्स में इनरोल है, पढ़े हुए हैं, तो उनके लिए फी और कम हो जाएगा। कूपन कोड लगाएंगे सी जी एल फोर्टी, चालीस परसेंट का डिस्काउंट हो जाएगा और ये बैच उनको पड़ेगा मात्र तीन सौ रुपए में। ऑफर आज रात बारह बजे तक, ठीक है। तो सारे बच्चे जुड़ जाए, अच्छे से मेहनत करिए, पढ़िए। कोई भी आपको दिक्कत है, परेशानी है, प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बताएंगे। संपूर्ण क्लास बेसिक से चल रही है। बैच से जुड़ने में अगर कोई समस्या आ रही है तो SSC maker customer care number seven zero eight zero one zero eight triple five, इस नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं। चलिए ठीक है, अच्छे से पढ़िए, मेहनत करिए, मेहनत कभी बेकार नहीं जाता है, इसलिए मेहनत करते रहिए। सिलेक्शन आप सबका होगा, पूरा होगा, पक्का होगा। कोई आपको मन में डाउट है, क्वेरी है, कुछ आपको हमसे पूछना है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं Instagram पे। Instagram पे SSC maker सर्च करके फॉलो करके जुड़ जाइए, सारे बच्चे वहां पे मैसेज कर दीजिए, ठीक है। कोई भी डाउट है, क्वेरी, कुछ पूछना है, हाँ ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। SSC maker SSC exam के लिए जाना जाता है चैनल भी, यूट्यूब चैनल हो या SSC maker का एप्लीकेशन हो, एसएससी एग्जाम को टारगेट करके ही बनाया गया था चैनल। और आज हम लोग एसएससी में बहुत ही बेहतर कर रहे हैं, अन्य एग्जाम में भी बेहतर कर रहे हैं, रेलवे एग्जाम में सर्वाधिक सिलेक्शन दिलाने में भी हम लोगों का नाम है, ठीक है। हाँ, तो हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से, चाहे वो स्टेट लेवल की भी कोई एग्जाम हो उसमें भी, अब हम लोग मेहनत जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। पहले भी मेहनत जारी रहा, इस बार अब क्या है ना थोड़ी टीम बढ़ा दिए हैं और ज़बरदस्त तरीके से मेहनत हो ताकि कोई बच्चा छूटे ना, जो बच्चा पढ़ेगा सेलेक्ट होगा। इस पे हम लोग फोकस कर रहे हैं। बस आप लोगों को ये नहीं कोर्स ले लेना है, हम कोर्स दिला रहे हैं आपको ना, कोर्स वही ले जिनको पढ़ना है, पढ़ेंगे सेलेक्ट हो जाएंगे। क्वालिटी ओरिएंटेड कंटेंट दे रहे हैं, वो आपको मैटर दे रहे हैं जिससे आपका सिलेक्शन होगा। बस आप लोग पढ़िए पढ़िए और कुछ नहीं। ये साल आपका बर्बाद नहीं जाना चाहिए। 2023 कैसे वो मेहनत करके सिलेक्शन ले लीजिए, एक बार हो जाएगा 2023 यादगार हो जाएगा कि 2023 में पढ़े सेलेक्ट हो गए। तो 2000 पढ़िए, 2023 में सिलेक्शन लीजिए, ठीक है।
कोई मन में डाउट क्वेरी कुछ है तो बताइएगा। सर डेली 25 क्वेश्चन कराइए, ठीक है, क्वेश्चन की संख्या बढ़ी रहेगी, कम नहीं होगी, ठीक है। अच्छे से पढ़ते रहिए, मन लगा के तैयारी करते रहिए। कोई भी डाउट है, क्वेरी है, बताइए, अच्छे से पढ़िए। ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप पे आपकी क्लासेस चल रही है, ठीक है। विकास कुमार बोल रहे हैं, अच्छा <laughs> कोई नहीं, ठीक है। हाँ, क्लासेस चलती रहेगी, अच्छे से आप लोग पढ़ते रहिए। तो आज की क्लास को क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं, बाकी आपकी नेक्स्ट डे क्लास होगी, कल आठ बजे होगी। तो सारे बच्चे जरूर जुड़ेंगे क्लास से और डेली आप लोग क्लास को ज्वाइन करिए, पढ़िए। घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए SSC maker से जुड़े, पढ़े, सिलेक्शन ले, ठीक है। हाँ, कोई भी डाउट है, डाउट क्लास कब चलेगी, किसके लिए डाउट, ऐप पे अगर डाउट है तो डाउट सेशन दिया गया, वहां पे आप क्वेश्चन पूछ लीजिएगा, बता दिया जाएगा, नहीं समझ में आएगा तो, ठीक है। हाँ, इसमें तो लाइव क्लास में आप पूछ ही सकते हैं ना कि नहीं समझ में आया, समझा दीजिए, समझा देंगे। देखिए हम लोग ऐसे पढ़ाते हैं ना कि डाउट उसमें छोड़ेंगे ही नहीं, कहीं पे डाउट रह ही नहीं जाएगा, रह भी जाता है तो बताएंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है। हाँ, अच्छे से पढ़ते रहिए, मन लगा के तैयारी करते रहिए, ठीक है। हाँ, तो आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे, बाकी आपकी नेक्स्ट डे क्लास होगी। तो सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। और आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं सभी बच्चे एक बार ऐप से जुड़िए और ऐप पे क्लास लेके देखिए और ऐप का रिव्यू भी जरूर करिएगा, क्लासेस कैसी चल रही है, फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू आप सारे बच्चे जरूर देंगे, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं, बाकी आपकी नेक्स्ट डे क्लास होगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
मंजिलों के हकदार वो नहीं हैं जिनके ख्वाब बड़े हैं, बल्कि वे हैं जो जिद पे अड़े हैं। अगर आपने दसवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। SSC mts के जरिए दे रहा है आपको सरकारी नौकरी पाने का सुनहरा मौका। SSC mts की बेहतर तैयारी कराने के लिए हम लेकर आए हैं श्योर सिलेक्शन बैच, जो आपके सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करेगा। इस बैच में आपको अनुभवी शिक्षकों के माध्यम से क्लासेस कराई जाएंगी और किसी भी सब्जेक्ट में आपको कोई भी डाउट है तो उस टीचर के माध्यम से ही उस डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो देरी किस बात की, आज ही डाउनलोड करें SSC maker का ऐप और ज्वाइन करें श्योर सिलेक्शन बैच।